नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Concept Academy के यूट्यूब चैनल पर। और हम डिस्कस कर रहे थे आपका उत्तराखंड वन दरोगा भर्ती परीक्षा 2020-21 के लिए जीव विज्ञान को। तो जो आपका अब टॉपिक है वो है Circulatory System. इससे रिलेटेड आपके 10 क्वेश्चन आपको देखने मिलेंगे ऑब्जेक्टिव टाइप फॉर्म में। तो स्टार्ट करते हैं फिर। तो पहला क्वेश्चन लिखा है, if thymus gland is removed from the newborn baby the cell which will not form are. थोड़ा सा टफ किया उसने क्योंकि थाइमस ग्लैंड जो होती है ये होती है आपकी किससे रिलेटेड, डब्ल्यूबीसी से रिलेटेड। ये आपकी इम्यूनिटी बूस्टर होती है खासकर बच्चों में, ठीक है ना, क्योंकि जो डब्ल्यूबीसी सेल्स होती है इतनी ज़्यादा प्री मेच्योर नहीं होती बच्चों में देखने को जो मिलती हैं। तो थाइमस ग्लैंड होती है उससे रिलेटेड जो बनती हैं आपकी एंटीबॉडीज़ बच्चों में इसी से बनती है। बाद में क्या होता है कि जैसे जैसे क्या आती है मैच्योरिटी लेवल आने लग जाता है बच्चे में और एडल्ट की तरफ जाता है, थाइमस ग्लैंड आपकी किस में बदल जाती है, एडिपोज टिश्यूज़ में बदल जाती है, जो फैटी टिश्यूज़ होते हैं आपके उनमें बदल जाती है। और ये होती है आपकी कहाँ पे, यहाँ पे आपकी ब्रेस्ट बोन होती है, ठीक है ना, वहाँ पर देखने को मिलती है। थोड़ा सा कठिन था, ये सारे ऑप्शन किसके हैं आपके, डब्ल्यूबीसी के ही हैं। तो यहाँ पर जो आंसर बनेगा वो बनेगा टी लिम्फोसाइट्स, ये आपने याद कर लेना है। टी का मतलब थाइमस ही होता है, ऐसे भी याद कर लेना, थाइमस ग्लैंड और थाइमस लिम्फोसाइट्स। अगर आपको टी का मतलब नहीं होता, बी का मतलब था बोन मैरो लिम्फोसाइट्स या आपका बर्सा लिम्फोसाइट्स इन्हें बोला जाता है। तो चलिए पढ़ते हैं इनके बारे में। तो लिखा होता है thymus is a lobed organ situated near the heart and beneath the breast bone. It is quite large at the time of the birth. जब ये बच्चा पैदा होता है ना तो उस टाइम पे काफ़ी बड़ी होती है छाती की तरफ, but it gradually gets reduce with the age. समय के साथ साथ, एज के साथ साथ जैसे जैसे एज बीतती है वैसे वैसे क्या होती है आपकी डिमिनिश होती चली जाती है। The thymus provided the micro environment needed for the maturation and development of the T lymphocytes, thymus lymphocytes. The T lymphocyte cells originated in the bones marrow. याद रखना ये कहाँ से होती हैं आपकी ऑरिजिनेटेड, बोन मैरो से होती है सारी जितनी भी आपकी क्या होती हैं ब्लड सेल्स होती है वो बोन मैरो से निकलती है आपकी, ठीक है ना। और कौन सी बोन मैरो रहती है, रेड बोन मैरो रहती है। दूसरी कौन सी रहती है, येलो बोन मैरो। दो तरीके की बोन मैरो आपकी पाई जाती है। But migrate or move to the thymus for the maturation and development. Hence, if the thymus gland is removed from the newborn baby, अगर उसे हटा दिया जाए, T lymphocyte cell will not be formed. अच्छा, आगे लिखा हुआ there are the two main categories of WBC. एक होती है ग्रेन्यू, ग्रेनुलोसाइट्स और एक होती है अग्रेनुलोसाइट। ग्रेनुलोसाइट्स में आपके क्या होता है, कणिकाएँ पाई जाती हैं उनके अंदर, ठीक है ना, छोटे छोटे। और अग्रेनुलोसाइट जिनमें आपकी क्या नहीं पाए जाते, वो कणिकाएँ नहीं पाए जाते, आपके मॉलिक्यूल्स नहीं पाए जाते छोटे छोटे। तो ग्रेनुलोसाइट्स की अगर बात करूंगा जिनमें आपके पाए जाते हैं उनमें न्यूट्रोफिल्स, एसिनोफिल्स और बेसोफिल्स आ जाती है। और जो अग्रेनुलोसाइट्स होती हैं उसमें लिम्फोसाइट्स और मोनोसाइट्स आ जाती है। तो पांच तरीके की आपकी क्या होती हैं, डब्ल्यूबीसी होती है, न्यूट्रोफिल्स, एसोफि-, एस्नोफिल्स और बेसोफिल्स और लिम्फोसाइट्स और मोनोसाइट। इस लिम्फोसाइट का एग्जाम्पल आपका कौन सा, टी लिम्फोसाइट्स। बी लिम्फोसाइट्स भी होती हैं और आपकी एक होती है किलर, जिन्हें बोलते हैं किलर आपकी जो होती है लिम्फोसाइट्स, वो भी आ जाती हैं।
न्यूट्रोफिल्स और मोनोसाइट्स की अगर बात करें, six to eight percent are the phagocytic cells that destroy the foreign organ enter the body. Eosinophils की बात करें टू टू थ्री परसेंट होती है, ये इन्फेक्शन को क्या करता है, रेसिस्ट करता है, एलर्जिक रिएक्शन जो होता है। यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं देर का मैं आगे बता देता हूँ आपको। देखो थाइमस को अगर देखेंगे तो बच्चा जो होता है ना, देखो यहाँ पर तो ट्रैकिया पॉइंट होता है, उसके नीचे आपका जो होता है ब्रेस्ट बोन की तरफ, जहाँ पे आपका क्या होता है स्क्रॉट, आपका क्या होता है स्क्रॉटम होता है, वहीं पर आपको थाइमस देखने को मिलता है। तो ये बड़ा होता है आपका, देखो यहाँ पर ये साइज दिख रहा होगा, ये बड़ा है, और धीरे धीरे करके ये आपका क्या हो जाता है, छोटा होने लग जाता है। बात समझ में आ गई, ठीक है। इसे थाइमस बोलते हैं। लंग्स है और अंदर की तरफ क्या होता है, हार्ट आपका सिचुएटेड होता है। इस तरीके से कुछ इसका सेफ होता है। और एनाटॉमी देखेंगे तो उसमें सेप्टम, आपका सेप्टम, कॉर्टेक्स, मेडुला, लोब्यूल्स और कैप्सूल देखने को मिलता है। इस तरीके का कुछ सेव होता है इसका। यहाँ पर देख सकते हैं लैरिंग्स दिख रहा है, मैंने कल वाला जो लेक्चर लिया था उसमें लैरिंग्स बताया था, ये आपका क्या होता है, वॉइस बॉक्स होता है। थायराइड ग्लैंड बताई थी आपकी। उसके बाद आपका क्या होता है, ट्रैकिया होता है, जैसे विंड पाइप बोलते हैं आपका। फिर थाइमस ये देखने को मिल रहा है, ये लंग्स है बाहर से, और ये अंदर की तरफ आपका क्या हार्ट है, और हार्ट की जो क्या होती है मेम्ब्रेन होती है उसे पेरिकार्डियम बोलते हैं। ये आप याद कर लेना, क्या बोलते हैं, पेरिकार्डियम, पेरिकार्डियम। यहाँ पे दिख रहा होगा आपको क्या, थाइमस। तो देख लीजिए, अगर ब्लड की बात करें तो जो हमारी क्या होती है बोन मैरो होती है, उसमें तीन तरीके की आपकी सेल्स पाई जाती हैं। एक होती है रेड ब्लड सेल्स, एक होती है व्हाइट ब्लड सेल्स और एक होती है प्लेटलेट्स। बात समझ में आ गई। और उसके अलावा जो चौथी चीज़ पाई जाती है वो ब्लड प्लाज्मा होता है। ब्लड प्लाज्मा लगभग 55% होता है, जबकि आपकी जो सेल्स होती हैं वो 45% होती हैं। प्लाज्मा जो कलर होता है वो येलो पेल कलर होता है। और बाकी जो आपका रेड ब्लड सेल्स की बात करें, ये लगभग आपका कई जगह देखो अलग अलग लिखा रहता है। कई जगह लिखा रहता है कि जो आपका white blood cells and platelets count है वो एक परसेंट है, तो अगर एक परसेंट के हिसाब से चलेंगे तो ये चवालीस परसेंट आ जाएगा। कई जगह किताबों में लिखा हुआ है फोर परसेंट, तो आप फोर परसेंट को लेके चलना, ठीक है ना। एन सी ई आर टी की जो बुक मिलती है उनमें फोर परसेंट लिखा रहता है white blood cells and platelets count, तो तब वो कितने परसेंट हो जाएगी रेड ब्लड सेल्स आपकी, फोर्टी वन परसेंट हो जाती है। रेड ब्लड सेल्स को एरिथ्रोसाइट्स बोला जाता है, व्हाइट ब्लड सेल्स को आपका ल्यूकोसाइट्स बोला जाता है, और प्लेटलेट्स को आपका थ्रोम्बोसाइट्स बोला जाता है, ठीक है ना। ये आपकी रेड ब्लड सेल्स हैं, बाइकॉनकेव शेप की होती हैं। अगर बात की जाएगी डब्ल्यूबीसी की तो इनका कुछ फिक्स शेप नहीं होता, ये आपने थोड़ा दिमाग में रखना है। प्लेटलेट सबसे छोटी होती है अगर साइज वाइज देखा जाएगा। अच्छा, सबसे बड़ी कौन सी होती है साइज में, व्हाइट ब्लड सेल्स होती है, ये आपने याद रखना है। रेड जो रेड ब्लड सेल्स होती है, रेड कलर कहाँ से आता है, तो हीमोग्लोबिन से आता है, क्योंकि उसमें क्या होता है आपका आयरन कंटेंट होता है। दूसरी बात है कि व्हाइट ब्लड सेल्स का जो कलर होता है वो कलरलेस होता है, इसलिए उसे व्हाइट ही का हम क्या कर देते हैं, कंसिडर कर लेते हैं उसमें, क्योंकि आपका क्या नहीं होता, हीमोग्लोबिन नहीं होता। अच्छा, यहाँ पे देख लेते हैं, अगर ब्लड टाइप्स की बात करें, blood cells and its type with the function, तो रेड ब्लड सेल्स मैं बता चुका हूँ आपको, इन्हें एरिथ्रोसाइट्स बोला जाता है। प्लेटलेट्स का काम होता है आपका क्या, इन्हें थ्रोम्बोसाइट बोला। प्लेटलेट्स जो होता है वो आपका किसके लिए होता है, ब्लड क्लॉटिंग के लिए, जो आपका होता है ना, ब्लड को क्या करता है आपका, थिक रखता है।
ठीक है ना। दूसरी बात है ये क्या करता है, आपका टेम्परेचर मेंटेन करता है बॉडी का, प्लेटलेट का काम। स्किन भी यही काम करती है बॉडी टेम्परेचर मेंटेन करने का। रेड ब्लड सेल्स का काम होता है आपका ट्रांसपोर्टेशन करना, किसका, आपका ऑक्सीजन का और किसका, सी ओ टू का। अच्छा, दूसरी बात है कि अगर आपका डब्ल्यू बी सी की बात करें तो ये आपकी कौन सी होती है, ये आपकी इम्यूनिटी के लिए होती है। जैसे मैंने बताया था दो तो होती हैं, जैसे साइड से याद करना ये कैसे होती है, इनमें कणिकाएँ नहीं होती, तो मोनोसाइट्स हो गई आपकी और दूसरी हो गई लिम्फोसाइट्स। और लिम्फोसाइट्स में मैंने बताया था बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट्स। बाकी तीन जो होती है उनमें क्या होते हैं, छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स देखने को मिलते हैं आपको, इन्हें फिल्स बोलते हैं। और एक होती है एसोनोफिल्स, ये आपकी एलर्जी से रिलेटेड होती है, एनर्जी को क्या करती है, कंट्रोल करती है, एलर्जी से लड़ती है। बेसोफिल्स हो गई आपकी, और तीसरी होती है न्यूट्रोफिल्स। तो तीन आपके क्या से होते हैं, ग्रेनुलोसाइट्स होते हैं, और दो आपके अग्रेनुलोसाइट्स होते हैं। तो एसोनोफिल्स, बेसोफिल्स और न्यूट्रोफिल्स, मोनोसाइट्स और lymphocytes is the white blood cells. Red blood cells हो गई और प्लेटलेट्स हो गई, और व्हाइट ब्लड सेल्स को ल्यूकोसाइट्स बोलते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ब्लड स्टेम सेल है, एक होता है माइलॉइड स्टेम सेल और एक होती है लिम्फोइड स्टेम सेल। अब माइलॉइड में क्या होता है, रेड ब्लड सेल्स आ जाती हैं इस तरीके से, प्लेटलेट्स आ जाती है, और एक आ जाती है मायोब्लास्ट। मायोब्लास्ट में हमेशा ग्रेनुलोसाइट्स आ जाती हैं। तो ग्रेनुलोसाइट्स में कौन से, एसोनोफिल्स, बेसोफिल्स और न्यूट्रोफिल्स आ जाती हैं। वही लिम्फोसाइट्स की बात करेंगे तो उसमें बीटा लिम्फोसाइट्स, आपका लिम्फोब्लास्ट के अंदर मैं बता देता हूँ, लिम्फोब्लास्ट के अंदर आपका क्या आता है, बीटा लिम्फोसाइट्स आ जाता है, जिसमें आपका प्लाज्मा सेल आती है, उसके बाद टी लिम्फोसाइट्स और नेचुरल किलर सेल्स मैंने आपको बताई थी। यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर और यहाँ तक सारी व्हाइट ब्लड सेल्स है। ये किस हिसाब से तोड़ा है मैंने, स्टेम सेल के हिसाब से तोड़ा है कि कौन सी होती है आपकी, कौन सी होती है, माइलॉइड स्टेम सेल्स होती है और एक लिम्फोसाइ लिम्फॉइड स्टेम सेल होती है। लिम्फॉइड में सिर्फ केवल केवल याद रखना, देखो कठिन कुछ नहीं है, लिम्फॉइड में आपने याद रखना लिम्फोसाइट्स। बात समझ में आ गई, बस इतना याद रखना है, ठीक है। बाकी जितनी भी होती है उस तरफ चली जाती हैं, एस्नोफिल्स, बेसोफिल्स और न्यूट्रोफिल्स, इस तरफ लिम्फोसाइट्स होते हैं आपके, तो ये आपने याद रखना है। अच्छा आगे चलते हैं, तो देख लेते हैं कुछ। तो रेड ब्लड सेल्स को, वैसे रेड ब्लड सेल को रेड ब्लड कॉर्पस्कल्स बोलते हैं, क्या बोलते हैं, कॉर्पस्कल्स। इसका कारण है कॉर्पस्कल्स इससे बोला जाता है क्योंकि जो रेड ब्लड सेल्स होती है हमारे अंदर, जो मैच्योर लेवल में आती है जब आरबीसी, तो जब ये बिल्कुल कैसी होती नहीं होती, जब ये फॉर्मेशन होता है तब इसके अंदर तो क्या होता है, न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, पर जैसे जैसे मैच्योर होने लग जाती है न्यूक्लियस क्या होने लग जाता है, ब्रेक करने लग जाता है और छोटे छोटे कणों में बढ़ जाता है, इसलिए उसके अंदर क्या आ जाता है, कण आ जाते हैं, इसलिए उसे रेड ब्लड कॉर्पस्कल्स बोलते हैं। तो अगर कभी पूछा जाता है कि जो मैमल्स होते हैं ना, मैमल्स जैसे हम हैं, तो जो मैमल्स होते हैं जिनमें मैमरी ग्लैंड होती है आपकी, ठीक है ना, और जो बच्चे जनते हैं, तो उनमें क्या होता है कि जो आरबीसी होती है वो अनन्यूक्लिएटेड होती है, उसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता। केवल दो ही ऐसे मैमल्स हैं, एक हो गया आपका लामा जो आपका ऊँट की तरह दिखता है, और दूसरा कैमल है मतलब ऊँट। इन दोनों में आपका न्यूक्लिएटेड आरबीसी पाई जाती है मैच्योर फेज में, न्यूक्लिएटेड आरबीसी। बस ये दो हैं, बाकी किसी में, ये दो मैमल्स हैं जिनमें पाई जाती है, बाकी किसी में नहीं। तो रेड ब्लड कॉर्पस्कल्स या रेड ब्लड सेल्स को आपका एरिथ्रोसाइट्स बोला जाता है। इसका इलस्ट्रेशन इस तरीके से कोई बाइकॉनकेव सेव होता है, याद रखना बाइकॉनकेव होता है, अनन्यूक्लिएटेड होता है मतलब न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता, अनन्यूक्लिएटेड डिस्क होती है, सालमन कलर्ड होता है और डायमीटर लगभग seven to eight M U M के आसपास होता है। ये आपने याद रखना है कि इसका जो साइज़ है वो थोड़ा कम होता है। जो आपका क्या होता है वाइट ब्लड सेल्स का वो लगभग सत्रह के सत्रह अठारह के आसपास होता है, तो लगभग डबल या ट्रिपल के आसपास आप मान सकते हैं।
अच्छा, number of cells per millimetre cube के हिसाब से देखेंगे ब्लड में तो फोर टू सिक्स मिलियन होती है, लगभग चालीस लाख से लेकर अगर मैं इसे बोलूँ चालीस से साठ लाख के आसपास होती है, ठीक है ना, सेल मतलब सेल्स पर मिलीमीटर क्यूब में। अच्छा, ड्यूरेशन की बात करें तो अगर डेवलपमेंट की बात करें तो पाँच से नौ दिन लग जाते हैं बनने में, और इनके लाइफ स्पान जो देखने को मिलता है लगभग एक सौ बीस दिन के आसपास होता है। फंक्शन क्या होता है भाई? ट्रांसपोर्ट करना ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को। अच्छा, ल्यूकोसाइट्स की बात करते हैं, व्हाइट ब्लड सेल्स को बोलते हैं। इसमें न्यूक्लियस पाया जाता है आपका। कैसा शेप होता है? स्पेरिकल हो सकता है न्यूक्लिएटर, पर गारंटी नहीं है कि स्पेरिकल ही होगा, ठीक है ना, अलग अलग साइज देखने को मिलता है इसमें, इरेगुलर साइज होता है, न्यूक्लिएटेड सेल्स होती है। अच्छा, इनका लाइफ स्पान अगर मैं बोलूँ, सॉरी, इनका जो काउंट होता है हमारी बॉडी में तो वो कितना होता है? Four forty eight hundred to eleven thousand, लगभग मोटा मोटी आप दस हज़ार याद रखना। जैसे ऊपर आपने पचास लाख याद कर लिया, नीचे आपने दस हज़ार के आसपास याद कर लिया, तो ऐसे याद कर सकते हैं। तो लगभग अड़तालीस सौ से ग्यारह हज़ार के आसपास इनका क्या होता है आपका, बोल सकते हैं number of cells per millimetre cube volume जो देखने को मिलता है। अच्छा, इसमें कौन कौन सा है? तो पहले आता है ग्रैनुलोसाइट्स आते हैं आपके, तो उसमें न्यूट्रोफिल्स आ जाती है। न्यूट्रोफिल्स इस तरीके से देखने को मिलती है। इसमें आपका क्या होता है कि न्यूक्लियस जो होता है मल्टीलोब्ड होता है, ठीक है ना, इनकॉन्स्पिकस होता है, साइटोप्लाज्मिक होता है, ग्रैन्यूल्स होते हैं, डायमीटर लगभग ट्वेल्व टू फोर्टीन म्यू एम के आसपास होता है। और लगभग इनका काउंट जो हमारी बॉडी के अंदर three thousand to seven thousand के आसपास होना चाहिए। इनका जो डेवलपमेंट टाइम होता है सात से ग्यारह दिन का होता है, और लाइफ स्पान जो होती है छः घंटे के आसपास ही होती है या फिर कुछ दिन के आसपास होती है। इनका काम क्या होता है भाई? Destroy the bacteria by the phagocytosis. किसको किल करते हैं ये? बैक्टीरिया को। एस्नोफिल्स की अगर बात करें तो इसका जो आपका क्या होता है, न्यूक्लियस होता है वो बिलोबेड होता है, बिलोबेड होता है, रेड साइटोप्लाज्मिक होता है, ग्रैन्यूल्स यहाँ पे पाए जाते हैं, आप देख रहा होगा, दिख रहा होगा आपको। डायमीटर लगभग बारह से पंद्रह म्यू एम के आसपास होता है, और इनका जो आइडल काउंट होता होना चाहिए बॉडी के अंदर वो लगभग चार सौ के आसपास होना चाहिए। डेवलपमेंट टाइम जो होता है सात से ग्यारह दिन का होता है, और लगभग ये आपके शरीर में लगभग पाँच दिन तक रहते हैं। इनका काम होता है turn off the allergic response and the kill the parasites, allergy reaction को कम करना और पैरासिटिक जो आपको क्या देखने को मिलता है, आपको बोल सकते हैं इन्फ्ल जो आपका बोल सकते हैं पैरासिटिक अटैक जो देखने को मिलता है उसे किल कर देता है ये। अच्छा, तीसरा जो होता है बेसोफिल्स आती हैं, तो न्यूक्लियस जो होता है इसका भी बिलोबेड होता है, large blue purple cytoplasmic granules होते हैं, डायमीटर लगभग दस से चौदह म्यू एम के आसपास होता है। इनका जो आइडल काउंट होता है बीस से पचास होता है, तीन से सात दिन में ये डेवलप हो जाती है, और लाइफ स्पान जो होता है कुछ घंटे से लेकर कुछ दिनों तक होता है। इनका काम होता है ये हिस्टामाइन प्रोटीन को रिलीज करती हैं जो आपका इन्फ्लेमेशन को कम करती है बॉडी के अंदर, सूजन को। ग्रैनुलोसाइट्स की बात करें तो लिम्फोसाइट मोनोसाइट की बात करेंगे तो पहले आते हैं लिम्फोसाइट्स। तो लिम्फोसाइट होते हैं, न्यूक्लियस जो होता है स्पेरिकल होता है और आइडेंटिकल होता है, पहला ब्लू होता है, पेल ब्लू कलर का साइटोप्लाज्म होता है, डायमीटर लगभग पाँच से सत्रह म्यू एम के आसपास होता है। आइडल काउंट होता है पंद्रह सौ से लेकर तीन हज़ार तक। डेवलपमेंट पीरियड देखेंगे तो दिन से लेकर कुछ हफ्ते तक लग सकते हैं, और लाइफ स्पान जो होती है कुछ घंटे से लेकर कुछ सालों तक भी हो सकती है। तो ये करती है mount immune response by the direct cell attack. T cells और बी सेल्स को क्या करती थी, मैंने बताया ना लिम्फोसाइट का एग्जाम्पल है कि टी सेल्स और बी सेल को क्या करती है, प्रोड्यूस करती है। ये टी सेल और बी सेल्स आपका कई सालों तक क्या रहती हैं, आपकी बॉडी के अंदर बने रहते हैं।
समझ में आएगी, आ गई ना बात। एक्चुअल में जो ये वैक्सीन वगैरह लगते हैं ना, जैसे कोविड नाइन्टीन की लग रही है, तो जो वैक्सीनेशन लगती है इसमें एंटीबॉडीज जो बिल्ड हो रही है वो लिम्फोसाइट्स के आधार पर हो रही है और मोनोसाइट्स के आधार पर ही हो रही है, ठीक है ना। सालों साल तक ये क्या रहती है आपकी, आपके अंदर ये सेल्स बनी हुई रहती हैं। अच्छा, मोनोसाइट्स की बात करें, न्यूक्लियस जो होता है यू और किडनी शेप्ड होता है, ग्रे ब्लू साइटोप्लाज्म, डायमीटर लगभग चौदह से चौबीस म्यू एम तक होता है। काउंट जो होता है सौ से लेकर सात सौ तक होता है। डेवलपमेंट पीरियड जो होता है दो से तीन दिन का होता है और लाइफ स्पान कुछ महीने का रहता है। तो फैगोसाइटोसिस होता है, develop into the macrophages in the tissues. Last आपका क्या होता है, प्लेटलेट्स होते हैं, थ्रोम्बोसाइट्स बोलते हैं, थ्रोम्बोसाइट्स। तो discoid cytoplasmic fragment containing the granules stain deep purple, diameter two two to four mu M के आसपास होता है। इनका काउंट जो होता है लगभग डेढ़ लाख से लेकर पाँच लाख के आसपास होता है। डेवलपमेंट पीरियड चार से पाँच दिन का होता है, जबकि लाइफ स्पान लगभग पाँच से दस दिन के आसपास होती है। तो ये करते हैं seal small tear in the blood vessels, instrumental in the blood clotting में आपकी क्या करती है, मदद करती है। अच्छा, लिम्फोसाइट्स की अगर बात करें तो लिम्फोसाइट्स की अगर लिम्फॉइड की बात करें तो मैं तीन लिम्फॉइड की बात करूंगा। कॉमन लिम्फॉइड जो आपका प्रोजिनेटर होता है आपका, तीनों आपके कॉमन लिम्फॉइड्स हैं। टी लिम्फोसाइट्स की बात करेंगे ब्लड सेल्स में दो होते हैं ना, एक आपका कैसा होता है लिम्फोसाइट्स होते हैं और एक माइलॉइड मैंने बताया था आपका। तो आपका टी लिम्फोसाइट्स आते हैं, इनका participation delay tight of the hypersensitivity, directly kill the infected cells and the assist with the B cells function. तो टी जो होती है आपकी टी, ये हेल्पर सेल्स होती है जो बी को क्या करती है, मदद करती है। दूसरी होती है बी लिम्फोसाइट जिसे बर्सा बोलते हैं, बोन मैरो लिम्फोसाइट बोलते हैं, ऊपर को थाइमस बोलते हैं। Synthesize and secrete the immunoglobulins and the become the plasma cells. अब तीसरी आती है नेचुरल किलर सेल्स आती हैं, kill selected tumour cells without having to be activated और the immunized against the tumour cells. Participate in the early host defences against the intercellular organism and against the viral infection. फिर माइलाइट में दो आते हैं आपके, एक ग्रैनुलोसाइट्स आ जाते हैं जिसमें मोनोसाइट्स आ जाता है आपका, तो इसमें आपका ग्रैनुलोसाइट्स आ जाते हैं, ग्रैनुलोस जो बोलते हैं ग्रैनुलोसाइट मोनोसाइट्स, और दूसरा आता है डेंड्रिटिक सेल्स आ जाती हैं। अगर बात करें तो प्रोड्यूस, इनका काम होता है न्यूट्रोफिल्स, बेसोफिल्स और एसोनोफिल्स को प्रोड्यूस करना। Assist in the facilitation of the monocytes leaving the blood and the entering tissue, thus turning into the macrophages. Dendritic cells की बात करें, involved in antigens processing and the presentation to the T cells to the immune system. दूसरा आता है आपका कौन सा, मेगा कैरियोसाइट्स एरिथ्रोसाइट्स, जिसमें आपका मेगा कैरियोसाइट्स एरिथ्रोसाइट अगर चलें तो fragment to form the platelet just before the release into the circulation, assisting and with the coagulation. तो अच्छा, कोगुलेशन मतलब होता है कोगुलेशन और कोगुलेशन, ये दो टर्म्स आपको देखने को मिलेंगे जब क्या होता है रक्त का थक्का जमना, क्लॉटिंग से और आपका क्या नॉन क्लॉटिंग से रिलेटेड है। Tissue nourishment, oxygenation and the blood viscosity से रिलेटेड होता है। विस्कोसिटी आप जानते हैं ना, गाढ़ा होना। विस्कोसिटी मतलब होता है ये क्या होता है आपका जो आपका बोल सकते हैं जो आपका <clears throat> लिक्विड पार्ट होता है ना, उसमें जो फ्रैक्शन फोर्स लगता है विस्कोसिटी को दिखाता है। अच्छा देख लीजिए B cells, helper T cells. अच्छा देखो जो आपकी कौन सी टी सेल्स होती है, तीन तरह की होती है, हेल्पर होती है, साइटोटॉक्सिक होती हैं और रेगुलेटिंग होती हैं, और तीसरी कौन सी होती है, नेचुरल। तो देखो इनके भी आपके क्या सब डिवीजन होते हैं। लिम्फोसाइट्स में केवल बी, टी और नेचुरल किलर सेल्स नहीं होती, बल्कि टी सेल्स भी हेल्पर, साइटोटॉक्सिक और रेगुलेशन में आपकी क्या होती है, बटी हुई रहती है। एंटीजन रिकग्नाइजेशन की बात करें तो बी जो होती है antigen on the pathogen soluble antigens होते हैं। हेल्पर टी सेल्स की बात करें, antigen presented by the professional APC. Cytotoxic की बात करें, antigen presented by the infected malignant cells. Regulation T cells की बात करें या रेगुलेटरी टी सेल्स की बात, नो एंटीजन रिकग्नाइजेशन फंक्शन होता है, ये आपका एंटीजन्स को रिकग्नाइज नहीं करता। और नेचुरल किलर सेल जो आपकी होती है सेल्फ एंटीजन्स, फॉरेन एंटीजन और the on the host cell देखने को मिलता है। अच्छा इफेक्टर्स फंक्शन क्या होता है भाई, तो बी सेल्स का होता है neutralisation of the pathogens, phagocytosis होती है, कॉम्प्लीमेंट एक्टिविटी एक्टिवेशन होता है। वहीं अगर हेल्पर टी सेल्स की बात करें तो activation of the macrophages, activation of the T and the B cells, inflammation देखने को मिलता है। साइटोटॉक्सिक में elimination of the infected malignant cells, और रेगुलेशन रेगुलेटरी में regulate and the suppress immune response आता है। और आपका नेचुरल किलर सेल्स में आपका elimination of the infected malignant cells आती हैं, ठीक है ना। ये पढ़ सकते हैं आप, आगे आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है amount of the water in the blood plasma is about. मैंने अभी बताया था ब्लड प्लाज्मा आपकी बॉडी में कितना होता है, 55% होता है, और 45% आपकी क्या होती है, सेल्स होती हैं, जिसमें आरबीसी आ जाती हैं, आपकी डब्ल्यूबीसी आ जाती हैं और प्लेटलेट्स आ जाती हैं। बताया था मैंने अभी आपको, ठीक है ना। तो 55% जो ब्लड प्लाज्मा होता है उसमें लगभग 90 टू 92% के आसपास आपका क्या होता है, वाटर होता है, और बाकी अलग चीज़ें जैसे प्रोटीन वगैरह हो जाता है आपका। तो ब्लड प्लाज्मा जो कंटेन करता है वाटर, बोल सकता है अमाउंट ऑफ वाटर 90% करता है। पढ़ लेते हैं, देखो लिखा हुआ blood is the fluid that flows in the blood vessels, blood is the liquid which has the cells of the various kind suspended on it, the fluid part is the 55%, blood is called the plasma. जो फ्लूइड पार्ट में होता है, सॉलिड पार्ट 45% होता है। Blood consist of RBC, WBC and platelets. RBC की अगर बात contains red pigment called the haemoglobin. White blood cells की अगर बात करें, fight against the germs that may enter our bodies. The clot is formed because of the presence of the another type of the cells in the blood called the platelets. मैंने बताया था क्लॉटिंग के लिए कौन सा प्लेटलेट्स आ जाता है। अच्छा, the fluid part is the plasma, the plasma colour is the pale yellow. इसका कलर कैसा होता है, येलो होता है। Plasma is compose of the 90 to 92% of the water, लगभग बयानवे परसेंट के आसपास वाटर होता है, एट टू नाइन परसेंट इसका सॉलिड होता है। अच्छा, ब्लड ट्रांसपोर्ट सब्सटेंस की बात करें, like the digested food from the small intestine to other part of the body, ये आपका ब्लड ट्रांसपोर्ट होता है। तो उसमें क्या होता है, डाइजेस्टिव फूड जो होता है स्मॉल इंटेस्टाइन के थ्रू पूरी बॉडी में खुलता है, क्योंकि आप जानते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन में आपकी क्या वेसल्स होती हैं। Blood carries oxygen from the lungs to the cells of the body. Blood also transport the waste for removal from the body.
अच्छा आगे चलते हैं। तो ये देख लीजिए आपका ब्लड प्लाज्मा लगभग 55% है, white blood cells and platelets 4% मैंने बताया था कई जगह 1% लिखा रहता है, रेड ब्लड सेल्स आपकी 41 तो कई जगह 44% लिखा रहता है। एक और चीज़ आपने याद रखनी है कि अगर ब्लड में आपका प्लाज्मा बढ़ जाए, वाटर प्रोटीन, जैसे मैंने बताया था 90% आपका वाटर होता है, बाकी आपका प्रोटीन होता है, न्यूट्रिएंट्स होता है, हार्मोन्स होते हैं, ये सारी चीज़ें आ जाती है एट टू नाइन परसेंट के आसपास। बफी कोट जो देखने को मिलता है व्हाइट ब्लड सेल्स और प्लेटलेट्स का देखने को मिलता है, बीच में जो आपको दिख रहा है व्हाइट कलर का, और आपका हेमटोक्राइट होता है वो रेड ब्लड सेल्स होता है आपका रेड कलर का। नॉर्मल जो होता है इस तरीके से चलता है कि जो आपका क्या होती है फीमेल होती है, ये फीमेल का साइन है याद रखना है, ये फीमेल साइन होता है और ये मेल साइन होता है आपका। फीमेल में लगभग नॉर्मल जो ब्लड देखने को मिलता है हेमोक्राइट का देखने को मिलता है thirty seven to forty seven percent के आसपास होता है, जो मैंने बताया आपको 44% के आसपास, तो ये वेरी करता है, जबकि मेल्स में forty two to fifty two percent के आसपास होता है हेमेटोक्राइट। दूसरी बात यह है कि अगर एनीमिया हो जाता है तो उसमें क्या हो जाता है, आपका जो ये रेड ब्लड सेल्स होती है, याद रखना एनीमिया उसमें बोला जाता है जब आपका लेक ऑफ आरबीसी हो जाता है, तो इसमें क्या हो जाता है आपका, आपका डिप्रेस्ड हो जाती है हेमोक्राइट, परसेंटेज वाइज कम हो जाती है। और एक होता है आपका कौन सा, आपका पॉलीकाइथमिया, इसमें क्या हो जाती है आपकी आरबीसी काउंट क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। अच्छा, कई चीज़ें पूछी जाती है पेपर में, सीरम और प्लाज्मा में क्या अंतर होता है, तो सीरम आप जानते हैं, सॉरी प्लाज्मा तो आप जानते हैं, मैंने बताया था। आरबीसी आपका 45% क्या होता है, सेल्स होती हैं, और बाकी आपका लिक्विड पार्ट होता है प्लाज्मा। अब प्लाज्मा के अंदर अगर मैं क्या कर दूं, प्लाज्मा के अंदर अगर ये ब्लड है ना, अगर इसको मैं क्या कर दूं, ब्लड को क्लॉट करवा दूं, ब्लड को क्या करवा दूं, क्लॉट। ब्लड को क्लॉट करने के लिए कौन सा आपका क्लॉटिंग एजेंट आता है, तो आता है फाइब्रोनिजन, ये आपका ब्लड क्लॉटिंग एजेंट होता है। तो ये क्या कर देता है, आपका ब्लड को क्लॉट कर देता है, बाकी जो प्लाज्मा के अंदर बाकी जो चीज़ बच जाती है वो क्या बच जाती है, सीरम। तो सीरम सिंपल सी बात है, प्लाज्मा से आप क्लॉटिंग फैक्टर बाहर निकाल दो, प्लाज्मा से क्लॉटिंग फैक्टर बाहर निकाल दो, आपका सीरम बच जाएगा। अच्छा देखो, अब ये जो जैसे मैं बता देता हूँ, जैसे आपके जो क्लॉटिंग से रिलेटेड आपके क्या होते हैं, प्रोटीन होते हैं ना, क्लॉटिंग से रिलेटेड एक होता है फाइब्रोनिजन, ये ब्लड के अंदर होता है, कुछ लीवर प्रोड्यूस करता है, जैसा आपका कौन सा रहता है, प्रोथ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन, ये दोनों आपके क्लॉटिंग एजेंट है जो ब्लड को क्लॉट करने देते हैं आउटसाइड, आउटसाइड क्या करने देते हैं, ब्लड क्लॉट बहुत जरूरी होता है। जैसा अगर चोट वगैरह लग गए ना, अगर हमारे जैसे स्किन है, ये स्किन है, चोट वगैरह लग कट फट गई, तो जो क्या होता है आपका जो आप फाइब्रोनिजन और प्रोथ्रोम्बिन, एक और होता है विटामिन के, ये भी क्या करता है, क्लॉटिंग एजेंट होता है, ठीक है ना। ये कहाँ होता है आपका लार्ज इंटेस्टाइन में, जो आपकी क्या होती है, ई कोलाई बैक्टीरिया होता है, वो इसे प्रोड्यूस करता है, एस्चेरिचिया कोलाई बैक्टीरिया वो इसे प्रोड्यूस करता है। तो ये तीनों मिलकर क्या करते हैं, आपका क्लॉटिंग एजेंट का काम करते हैं। आउटसाइड ये करते हैं, जैसे कट फट गया तो यहाँ पर ये प्रोटीन आपके काम करने लग जाते हैं, और यहाँ पे आपने ज़्यादा क्लॉट करते हैं ब्लड को, ब्लड को क्या करने लग जाता है, थक्का जमने लग जाता है बाहर की तरफ, एक लेयर बना देते हैं जिससे खून बहना बंद हो जाता है, आप जानते हैं, ठीक है ना, पपड़ी टाइप की बन जाती है। और एक हमारे ब्लड के अंदर होता है, एक हमारे ब्लड में होता है, अंदर की तरफ होता है, इनसाइड होता है, और जो इनसाइड क्लॉट करने नहीं देता, नो क्लॉटिंग, मतलब अंदर क्लॉट ना हो, अरे सिंपल सी बात है, बाहर क्लॉटिंग हो रही है तो क्या अंदर नहीं हो सकता क्लॉटिंग?
हो सकता है। तो उसके लिए एक प्रोटीन होता है जिसका काम ये होता है कि अंदर खून का थक्का ना बने, तो वो होता है हेपरिन। ये आपका प्रोटीन होता है, ये भी लीवर प्रोड्यूस करता है। तो हेपरिन जो प्रोटीन होता है ना, वो क्या करता है आपका अंदर क्लॉटिंग नहीं करने देता। बात समझ में आ गई। और जो आपके फाइब्रोनिजन, प्रोथ्रोम्बिन और विटामिन के होते हैं, ये बाहर क्लॉटिंग करते हैं आउटसाइड, जो जरूरी होता है आपका। बात समझ में। अगर ये याद रखना कि अगर ये प्रोटीन्स काम ना करे ना तो इंसान किससे मर जाएगा आपका, खून बहने से मर जाएगा। तो ये पहले क्लॉट इनिशिएशन होता है, फिर क्लॉट फॉर्मेशन होता है, फिर फाइब्रोनाइलिसिस आपको देखने को मिलता है। अच्छा, आगे चलते तो ये पूरी चीज़ समझा रही है कि क्लॉटिंग फैक्टर वगैरह, तो प्रोथ्रोम्बिन हो गया, उससे थ्रोम्बिन हो निकल गया, फाइब्रिनोजन से फाइब्रिन निकल गया, ठीक है ना। तो ये आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, open type blood vascular system is found in. तो मैंने बताया था जो आपके आर्थ्रोपोडाज होते हैं ना, उनमें ये देखने को मिलता है, मॉलसस और किसमें, आर्थ्रोपोडाज में। तो इसमें आंसर आ जाएगा कॉकरोच। होता क्या है तो मैं बता दूं, the blood vascular और the circulatory system can be defined by two types, open circulatory system and close circulatory system. दो तरीके का होता है। हमारे अंदर जो होता है, ह्यूमंस के अंदर जो होता है, मैमल्स के अंदर, वो होता है क्लोज। लिखा ओपन Circulatory System होता क्या है, देखो लो, open circulatory system is present in the arthropods and the molluscs. अब दोनों सबसे बड़े फाइलम्स हैं, आर्थ्रोपोडा सबसे बड़ा फाइलम है, उस, उसके बाद कौन सा आपका मॉलसस है। अच्छा, मॉलस्का in which blood pumped by the heart passes, blood pump होता है, heart passes through the large vessel into open space और the body cavity called the sinuses. सीधे ओपन चला जाता है हर पार्ट में, हर ऑर्गन में। सिंपल सा समझना है, ब्लड पास हुआ, पंप हुआ हार्ट से, ओपन चले गया, सभी जगह क्या कर देगा, अलग से जाएगा। Here the blood is not enclose by any blood vessels और the capillary. यहाँ पर आपकी ब्लड वेसल्स नहीं होती और ना ही कैपिलरी होती है। क्लोज Circulatory System की बात करें तो एनलिड्स हो जाते हैं, कॉर्डेट्स जिसमें हम आ जाते हैं, have a close circulatory system in which the blood pumped by the heart is always circulated through a close network of the blood vessels. जैसे मैंने पिछले चैप्टर में बताया था आपका, ठीक है ना, जब आपका किसके रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में बात कर रहे थे तब ये चीज़ मैंने आपको क्लियर करवा दी थी, ठीक है ना, जब मैंने हार्ट की एनाटॉमी बताई थी। तो आपका क्लोज सिस्टम देखने को मिलता है, body to heart, heart, heart to lung, lung से फिर किसमें, लंग से फिर हार्ट में, हार्ट से फिर बॉडी में, इस तरीके से चलता है। क्लोज पैटर्न देखने को मिलता है। This pattern is considered to be the more advantageous as the flow of the fluid can be more precisely regulated. अच्छा, कॉकरोच की बात करें, are the brown और the black bodied animal that are included in the class Insecta में आता है तो phylum Arthropoda. The size ranges from the half quarter inches, यानी कि one and one and four, half and बोल सकते हैं, मतलब one by four inches to three inches के आसपास इनका क्या होता है, साइज होता है। And has a long antenna, legs and a flat extension of the upper body wall that connects the heads. They are nocturnal omnivorous. Omnivorous मतलब दोनों चीज़ें खा सकते हैं, ठीक है ना, मांस वगैरह भी और वो भी खा सकते हैं कि आपका सब्जी वगैरह भी खा सकते हैं, रोटी वगैरह खा लेते हैं, आपने देखा ही होगा। That lived in the damp places throughout the world. They have become the resident of the human homes and thus are seriously pest and the vector of the several diseases. The blood vascular system of the cockroach is the open type.
अच्छा आगे लिखा blood vessels are poorly developed and अगर इनमें देखा जाएगा ना जो ओपन सर्कुलेट पुअरली डेवलप्ड होता है ब्लड वेसल्स, लिखा and open into the space जिन्हें बोलते हैं हीमोकॉइल। स्पेस बिल्कुल ओपन होता है, इस स्पेस ओपन स्पेस को हीमोकॉइल बोलते हैं। Visceral organ located in the hemocoels are bathed into the blood जिन्हें बोलते हैं haemolymph. The haemolymph is compose of the colour colourless plasma, याद रखना, and the haemocytes. The heart of the cockroach consist of an elongated muscular tubes lying along the mid dorsal lines of the thorax and the abdomen. It is differentiated into the funnel shaped chamber with the ostia on the either sides, दिखा दूंगा अभी। Blood from the sinuses enter the heart through the ostia is a pumped entirely to the sinuses again. अब यहाँ पे देख लेते हैं, देखो ये इसका सेफ है, एंटीरियर एरोटा है, मसल्स लगी हुई है, चैम्बर ऑफ द हार्ट है। अच्छा कुछ जो बाकी ऑप्शन थे, अर्थवॉर्म इसका क्लोज्ड होता है, लिजर्ड का भी क्लोज होता है, टॉट का भी आपका क्या होता है, क्लोज्ड होता है। तो यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ पर देख लीजिए, ये आपका ओपन देखो, एन ओपन Circulatory System होता है, हार्ट है ये पूरा खुला हुआ है, किसके थ्रू खुला हुआ है, haemolymph in the sinuses surrounding the organs, ये पोर्स हैं इसके, ये ट्यूबुलर हार्ट यहाँ पे देखने को मिलता है इनका। Circulatory System जो क्लोज होता है, हार्ट होता है, ये ब्लड वेसल जो होती है आपकी कैपिलरी, उनसे ये कैपिलरीज हैं, इनसे connect small branches vessel in the each organs आपकी क्या होती है, क्लोज होती हैं। डॉर्सल वेसल मेन हार्ट में होता है, ऑक्सिलरी हार्ट देखने को मिलता है। तो जो आपकी कौन से एनालिड्स वगैरह आती हैं वो भी क्या आ जाती है, इसी में आ जाती है, ठीक है ना, एनालिड्स वगैरह, केंचुआ वगैरह जो होते हैं आपके, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी पढ़ लेते हैं एक बार, कोई दिक्कत नहीं, पढ़ लेते हैं। ओपन Circulatory System तो क्या लिखा हुआ है, heart pump haemolymph blood into a haemocoel, जो आपका स्पेस होता है, body cavity, oxygenated nutrients laden haemolymph baths that organ directly, there is no distinction distinctions between the hemolymph and the interstitial fluid. Muscle moved causes the hemolymph to the move within the hemocoel. When the heart relaxes, blood flows back into the dorsal aorta through the ostia found all the arthropods and the all the molluscs except cephalopods. ये याद रखना किस जो आपका कौन सा होता है सेफलोपोड्स होता है, उसको छोड़कर सभी में ओपन Circulatory System देखने को मिलता है। इंपॉर्टेंट है कौन सा आपका मोलसस है जो नहीं आता है, सेफलोपोड्स नहीं आता इसमें। क्लोज Circulatory System की बात करें, heart pump blood through the circuit of the blood vessels होती हैं, गैस एक्सचेंज होता है। अच्छा ये गैस एक्सचेंज नहीं करते, याद रखना, गैस एक्सचेंज न्यूट्रिएंट जैसे आपकी O two and C O two, इसमें क्या होती है आपकी एक्सचेंज होती है, ऊपर नहीं देखने को मिलती। Nutrient transfer, nutrients transfer takes place in the smallest diameter blood vessels, may forms one और two blood circuits found in the all the annelids, uh, cephalopods and the vertebrates. Next चलते हैं, तो यहाँ पर भी देख ले, देख सकते हैं, ऑस्टिया मैंने बता दिया, ट्यूबुलर हार्ट बता दिया, लेटरल वेसल्स बता दी, एंटीरियर वेसल्स बता दी। ओपन Circulatory System कुछ इस तरीके से दिखता है, क्लोज्ड आपका कुछ इस तरीके से दिखता है। नेक्स्ट चलते हैं, अब देखो यहाँ पे पढ़ लेते हैं दोनों में अंतर क्या है। तो लिखा open circulatory system is a type of the circulatory system when the haemolymph bath the organ and tissue directly. Close circulatory system की बात है, type of the circulatory system where the blood circulate within the close vessel. यहाँ पे लिखा there is no distinction between the blood and the interstitial, जो आपका फ्लूइड होता है, यहाँ पे आपका डिस्टिंक्ट होता है, आपका क्या, blood is distinct from the interstitial fluid. फिर लिखा हुआ है found in the molluscs and the arthropods, found in the vertebrates and the annelids. लिखा blood is pumped into the body cavity, blood is pumped by the heart through the vessels. यहाँ पे contains the dorsal blood vessels, यहाँ पे क्या होता है contain the both dorsal and the ventral blood vessels. यहाँ पे लिखा capillary system is not found, यहाँ पे कैपिलरी सिस्टम आपका फाउंड होता है जैसे मैंने आपको बताया था। Tissue are surrounded by the bloods, blood does not directly connected with the tissue. याद रखना टिश्यू सीधे कनेक्टेड हो जाती है किसी ब्लड में, आपका ओपन Circulatory System में, यहाँ पर नहीं होता। अच्छा आगे लिखा only nutrients are exchange directly between the bloods and tissues, gases and the nutrients exchange via the tissue fluids. लिखा gases are not transported, gases are transported. The fluid which flows in the system is known as the haemolymph. याद रखना जो फ्लूइड इसमें क्या करता है आपका फ्लो करता है उसे हीमोलिम्फ बोलते हैं। The fluid which flows in the system is known as the blood, और हमारे अंदर जो होता है उसे ब्लड बोलते हैं, वहाँ पे ब्लड नहीं बोला जाता, क्या बोला जाता है हीमोलिम्फ बोला जाता है। No respiratory pigments are found in the haemolymph, यहाँ पे रेस्पिरेटरी पिगमेंट्स आपके पाए जाते हैं ब्लड में। The volume of the blood can not be controlled, यहाँ पे वॉल्यूम जो होता है कंट्रोल नहीं किया जा सकता, जबकि हमारा जो होता है वो कंट्रोल्ड हो जाता है। Blood flow is controlled by the contraction relaxation of the blood vessels. Blood flow is very low, याद रखना ब्लड फ्लो होता है वो बहुत स्लोली होता है और हमारे शरीर में रैपिड में होता है, जल्दी जल्दी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है life span of the red blood cells. अभी बात की थी 120 दिन के आसपास होता है, 100 से 120 दिन होता है, पढ़ लेते हैं। Human erythrocytes red blood cells को बोलते हैं, आर प्रोड्यूस. अब रेड ब्लड सेल्स नहीं बोलेंगे, कॉर्पस को, कॉर्पस्कल्स बोलेंगे, मैंने बताया था ना न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता उसमें। तो लिखा आप produce through a process called the erythropoiesis. याद रखना ये कौन सी प्रोसेस होती है कि आपका जो एरिथ्रोसाइट प्रोड्यूस हो रहा है एरिथ्रोपोइसिस बोलते हैं। They take about the seven day to mature, सात दिन के अंदर ये मैच्योर हो जाती है। Erythropoiesis is the erythropoiesis is the process by which human electrocytes electrocytes erythrocytes are created. It is triggered by the erythropoietin, a kidney hormone product uh, produced during the hypoxia condition में। तो जब क्या होती है आपकी हाइपोक्सिया कंडीशन बनती है, जब क्या होती है O2 आपकी क्या होती है उतने मेन आपका बोल सकते हैं उस लेवल तक आपको नहीं मिल पाती, ऑक्सीजन कम बन पाती है जब। तो ये याद रखना, when matured these cells circulate in the blood about the hundred to one twenty days. After the about the one hundred to one twenty RBC are removed from the circulation through the process called the erythropoiesis. याद रखना देखो बनने की कंडीशन क्या बोला जाता है, एरिथ्रोपोइसिस बोला जाता है, और खत्म होने की कंडीशन को एरिप्टोसिस बोला जाता है। RBC does not contain a nucleus. अच्छा आरबीसी खत्म कहाँ पे होती है, तो याद रखना मेनली ये लीवर और स्प्लीन में जाके खत्म हो जाती है। ग्रेवयार्ड ऑफ द आरबीसी बोला जाता है किसको, स्प्लीन को बोला जाता है, ये याद कर लेना। और इन्हें खत्म कौन करती है लास्ट में, जो बिल्कुल खत्म कर दी क्रूफर सेल्स होती हैं, ये याद रखना आपने। ब्लड की बात करें तो फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है, कंटेन करता है क्या, ट्रांसपोर्टेशन को करता है oxygen, carbon dioxide, nutrients and hormones को। It also plays a vital role in the maintenance of the regulation of the pH value. अच्छा जानते हैं आप ब्लड की पीएच वैल्यू कितनी होती है? ब्लड की पीएच वैल्यू होती है लगभग 7.4 के आसपास, कई जगह लिखा रहता है 7.35 टू 7.45 के आसपास। तो ये स्लाइटली आपका क्या होता है, एल्कलाइन होता है, स्लाइटली एल्कलाइन।
ठीक है ना, क्योंकि देखो जीरो से लेकर सात तक जो होता है आपका, जीरो से लेकर सात तक जो होता है वो कैसा होता है, एसिडिक, मतलब सात के बीच में ये एसिडिक होता है, सात पे बिल्कुल न्यूट्रल हो जाता है, और सात से लेकर चौदह तक ये कैसा होता है, बेसिसिटी को दिखाता है, बेसिक को दिखाता है या एल्कलाइन बोलते हैं जैसे, ठीक है ना। और हमारे शरीर में कितना होता है, five to six litre of the blood मौजूद होता है। विलियम हार्वे थे जिन्होंने पहली बार डिस्कवर किया था ब्लड को और सर्कुलेशन को, 1628 की बात है। रेड ब्लड सेल्स की बात करेंगे तो ये आपका हीमोग्लोबिन को कैरी करता है, haemoglobin to carry the oxygen, और लाइफ स्पान होता है 120 दिन का। और ये आपका कहाँ पे होता है, बोन मैरो में आपका क्या होता है, प्रोड्यूस होता है। बात करें वाइट ब्लड सेल्स को तो इसका काम होता है attacking the bacteria, viruses and the germs. Colour में कैसा होता है, वाइट होता है, कलरलेस भी बोला जा सकता है। इनका जो आपका रेंज होता है लगभग तेरह से बीस दिन के आसपास होता है। The white blood cells are produce in the lymph nodes. फिर आते हैं platelets are the part of the blood that help in the blood clotting के लिए। They are smaller than the red in the white blood cells. सबसे बड़ी कौन सी होती है, वाइट ब्लड सेल्स, फिर कौन सी होती है, रेड ब्लड सेल्स, फिर कौन सी होती है, प्लेटलेट्स। अच्छा, बाकी भी देख लेते हैं। न्यूट्रोफिल्स की अगर बात करें, डब्ल्यूबीसी के अंदर सात दिन के, सॉरी सात घंटे के आसपास होता है, इम्यून डिफेंस के लिए होता है। एसिडोफिल्स मैंने बताया था आठ से बारह दिन के आसपास हो सकता है। बेसोफिल्स बताया था मैंने कुछ घंटे से लेकर कुछ दिन तक हो सकता है। मोनोसाइट तीन दिन के आसपास। बी लिम्फोसाइट्स आपका ये मेमोरी सेल्स होती है, सालों साल चल सकती है। और टी बी लिम्फोसाइट्स होती है वो भी कैसी होती है, आपकी मेमोरी सेल्स होती है, सालों साल चल सकती है। यहाँ पर फिर से वही लिखा है 120 दिन का आपका टोटल, और जो आपका काउंट होता है लगभग चार से लेकर छः मिलियन के आसपास तक होता है। फिर दूसरा मैंने किसके बारे में लाइफ स्पान बताया था, किसका डब्ल्यू बी सी का बताया तेरह से बीस दिन होता है, और इनका जो काउंट होता है लगभग साढ़े चार से ग्यारह हज़ार के आसपास होता है। फिर मैंने बताया था प्लेटलेट्स का, इनका जो होता है इनका भी लगभग नौ से बारह दिन के आसपास लाइफ स्पान देखने को मिलता है, और डेढ़ लाख से लेकर साढ़े चार लाख तक इनका क्या होता है काउंट होता है। तो इनका जो होता है ना प्लेटलेट्स दो वीक याद कर लो, बाकी आपका डब्ल्यू बी सी भी आप लगभग दो वीक के आसपास याद कर लो, कई जगह तीन से चार दिन भी लिखा रहता है। चलो आगे चलते हैं। Human blood grouping is example of, हमारा जो ब्लड ग्रुप होता, जो हमारा ब्लड ग्रुपिंग होता है ना वो एग्जाम्पल होता है three L is governing character, क्योंकि इसमें आपका ए भी आ जाता है, बी भी आ जाता है और ओ भी आ जाता है। तो ए बी से तो आपका ए बी, ए और बी से आपका ए बी बन जाता है, तो चार ब्लड ग्रुप ही तो देखने मिलते हैं। वैसे हमारे ब्लड ग्रुप को क्या बोलते हैं, A B O blood group नहीं बोलते क्या? मेनली जो हमारा क्या होता है कैटेगराइजेशन होता है ए बी ब्लड ग्रुप से होता है। तो ये दिखा था आपका three L is governing a character को, तो ये याद रखना ए बी ओ, तो हमारा कैसा होता है तीन में होता है, हमारे पूछता वो केवल, बाकियों को नहीं पूछता। The phenomena when the more than the two alternate alleles of the single genes govern a character is called the multiple allelism. जब दो एक से ज़्यादा हो जाता है, all the multiple alleles occupy their respective loci or position on the homologous chromosomes. All the multiple alleles exhibit the alternate rights of the single character. Example of the multiple allelism are the ABO blood groups, three alleles होता है। अगर कोट कलर की बात करें रैबिट्स में करें उनमें फोर एलील्स होते हैं। आई कलर की बात करें ड्रोसोफिलिया में तो बारह एलील्स होते हैं, तो पर वो पूछता नहीं है, हमारे पूछा जाता है ब्लड ग्रुप में, हमारे पूछा जाएगा ह्यूमन ब्लड ग्रुप के बारे में, ठीक है ना। The human blood group ABO blood group shows the multiple allelism where one character is governed by the three alleles. The ABO blood group genes जिन्हें बोलते हैं आई, जैसे बोलते हैं ईसो, एग्लूटिनोजन, याद रखना आई किसको दिखाता है, ईसो एग्लूटिनोजन को दिखाता है, is present on the ninth chromosomes. Gene I has the three alleles, I A, I B, I O. I A जो दिखाता है वो दिखाता है alleles from the sugar on the plasma membrane of the RBC called the A antigen. जब ए ऊपर लगा रहता है ए एंटीजन को दिखाता है, बी बी एंटीजन को दिखाता है, और ओ आपका एनी एंटीजन को शो नहीं करता है, किसी को भी नहीं दिखाता। Alleles I A I B are the dominant over the alleles I O but co dominant to each other. तो तीन मिल जाते हैं। The ABO blood grouping is use to determine the blood group of the individual based on the presence of the absence of the antigen A और बी। तो आप जानते हैं एबीओ ब्लड ग्रुप के लिए नोबेल पुरस्कार विजेता कौन थे? तो थे कार्ल लैंडस्टाइनर, ठीक है ना, जिन्होंने ब्लड टाइप के बारे में बताया था। विलियम हार्वे कौन थे जिन्होंने ब्लड सर्कुलेशन, कंफ्यूज मत हो जाना, अभी बताया था ना कि ब्लड सर्कुलेशन के बारे में किसने बताया था, ब्लड सर्कुलेशन के बारे में, तो वो तो कौन थे आपके, विलियम हार्वे, विलियम हार्वे। पर मैंने यहाँ पे बोला कि ब्लड ग्रुप के बारे में अगर एबीओ ब्लड ग्रुप के बारे में आता है तो फिर किसने बोला था, तो इसके बारे में जिसने बताया था वो थे आपके 1900 के आसपास बताया था, तो कौन थे, कार्ल लैंडस्टाइनर, लैंडस्टाइनर। और एक फिर आपका क्या था आर एच, जो आपका क्या था रेसस फैक्टर ग्रुप था, ब्लड ग्रुप था, उसके बारे में किसने बताया था, तो ये लैंडस्टाइनर ही थे, और दूसरे थे वीनर। ये दो लोग थे जिन्होंने इसके बारे में बताया था। चलो आगे पढ़ेंगे इनके बारे में, फिलहाल चलते हैं। देखो तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ, इसे पढ़ने की जरूरत नहीं, मैं आपको आगे समझाता हूँ। जैसे इसने लिखा है कि आपका यूनिवर्सल रिसेप्टर कौन होता है, ए बी होता है, और आपका यूनिवर्सल डोनर कौन होता है, ओ। अब मैं बोलूँगा चलो बताओ जरा यूनिवर्सल रिसेप्टर ए बी पॉजिटिव होता है कि ए बी नेगेटिव होता है, क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव होता है किसको दिखाता है, आर एच फैक्टर को दिखाता है। आर एच जो होता है वो दो तरीके का, ये तो पॉजिटिव होगा जिसमें आपका रेसस फैक्टर प्रेजेंट होता है, एक आपका आर एच नेगेटिव होता है जिसमें ये एब्सेंट होता है, इसमें प्रेजेंट होता है और इसमें आपका क्या होता है, एब्सेंट होता है। अब बताओ जरा कौन सा होता है, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। मैं बोलूँगा यूनिवर्सल डोनर के बारे में बताओ, जैसे इसने यहाँ पर लिखा हुआ यूनिवर्सल डोनर, डोनर is O. अब बताओ जरा ओ पॉजिटिव है कि ओ नेगेटिव है, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो इसको समझने के लिए मैं आगे कुछ स्लाइड्स लेके आया हूँ, मैंने ये पढ़ाया था कभी क्लास में, तो आपको पढ़ा देता हूँ, जल्दी जल्दी पढ़ेंगे और आपने इसे क्या करना है, एक दो बार रट्टा अच्छे से मार लेना है सारी चीज़ों को समझते हुए। तो लिखा हुआ है blood group A B O blood group and the R H, जिसे रेसस ग्रुप बोला जाता है, सिस्टम दोनों को समझेंगे। एक और है आपका बॉम्बे ब्लड ग्रुप, उसे भी समझेंगे। तो blood is a fluid connected tissue and the most crucial component of the circulatory system in a healthy person. Approximately 5 litre के आसपास आपका क्या होता है, जिन्हें बोलते हैं 12 pints of the blood circulatory throughout the their body. In the article, in this article, blood groups and their types are explained in details. Composition of the blood is rather interesting and consisting of the erythrocyte, जिन्हें आरबीसी बोला जाता है, ल्यूकोसाइट जिन्हें डब्ल्यूबीसी बोला जाता है, और प्लेटलेट्स को थ्रोम्बोसाइट्स बोला जाता है, सस्पेंडेड इन द प्लाज्मा. किसके अंदर होते हैं, प्लाज्मा के अंदर होता है। प्लाज्मा में होता है 55%, बाकी 45% के आसपास आपका होता है solid part. With the millions of the different molecules with in own specific roles and the function. कई सारे आपके क्या होते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं, लाखों में होते हैं, करोड़ों में होते हैं।
अच्छा, लिखा हुआ even though the component of the blood are the same for the all humans, there are the various blood types. In fact there are the more than the 40 blood groups जो हम जानते हैं, but all of them are not clinically significant. The discovery of the ABO blood group created great excitement as until then. तो जिसको हम मानते हैं अभी वो एबीओ ब्लड ग्रुप को मानते हैं, दूसरा रेसस ग्रुप को मानते हैं। All blood has been assumed to be the same. अच्छा, ब्लड ग्रुप सिस्टम की बात करें तो Karl Landsteiner and Austrian scientist discovered the ABO blood group system in the 1900। In his experiment he mixed the different blood types and noted that the plasma from the certain blood types produce agglutinins, ठीक है ना, agglutinates और the formed the cluster which were caused by the absence of the molecules of the red blood cells and resulting in the antibodies to defeat the molecules. Uh, he then made a note of the agglutinations and they divided the blood types in the four different groups. एक था आपको कौन सा, अब discover for the discovery of the ABO blood groups he was awarded Nobel Prize. चार डिफरेंट ब्लड ग्रुप्स को जो उन्होंने मिलाया ना कि यार ये इसको ट्रांसफ्यूज करवाया एक ब्लड ग्रुप को दूसरे के साथ, तो क्या क्या परेशानी देखने मिली, क्या क्या दिक्कतें हो सकती थी, तो ये सारी चीज़ों के बारे में पता करके उन्होंने चार डिफरेंट ग्रुप्स आपके क्या कि ये ए बी ओ ब्लड ग्रुप से आपके निकाले, जो आप जानते ए, दूसरा बी, तीसरा ओ और चौथा ए बी। आगे लिखा होता है blood grouping system is pivotal to blood transfusion, जब ब्लड को मिलाया जाता है। और immune system recognise another blood group as a foreign and attacks it. हमारा जो क्या होता है ब्लड होता है ना, वो दूसरे ब्लड ग्रुप को क्या करता है, मान लीजिए मेरा अगर ए पॉजिटिव है, अगर वहाँ ए नेगेटिव भी आया या आपका कौन सा आ गया, आपका बी आ गया, तो वो क्या कर देगा, उसे एज अ फॉरनर क्या कर देगा, रिकग्नाइज करके उस पर अटैक कर देगा। अटैक करने की जगह उसको मारना स्टार्ट कर देगा। मारना स्टार्ट करेगा तो जो ब्लड मेरे अंदर आया उसका कोई काम नहीं रहेगा, वो एक हिसाब से जहर का काम करेगा। तो ये उन्होंने बताया। It if the introduced in the body causing the transfusion reaction any inappropriate match with the RH on the ABO blood group. अगर दोनों में से, मैं बता रहा हूँ सिर्फ A B O A B याद नहीं रखना आपने, ए बी पॉजिटिव नेगेटिव दोनों, ए बी नेगेटिव पॉजिटिव दोनों, ओ नेगेटिव पॉजिटिव दोनों, ये याद रखना। ए पॉजिटिव नेगेटिव कौन लगाता है, आर एच फैक्टर लगाता है उसमें। Causes the most serious and the life threatening transfusion reaction. देख लो कैसी होती है, सीरियस होते हैं, लाइफ थ्रेटनिंग मतलब आदमी मर भी सकता है। Therefore before the blood transfusion it's suggested that the to have the blood group checked. आपका ब्लड ग्रुप इसलिए चेक किया जाता है, जब किसी को नहीं बोलते कि यार मेरे को ये वाला ब्लड ग्रुप चाहिए, ओ पॉजिटिव चाहिए, ए बी नेगेटिव चाहिए, इस तरीके से बताया जाता है। अब लिखा what are the ABO और the R H blood group, तो लिखा during the blood transfusion the two most important group system examined are the ABO system and the Rhesus system. The ABO blood group system consist of four types of the blood, A, B, A B and the O. Is mainly based on the antigens and antibodies. दो चीज़ें यहाँ पे आपकी डिस्कस होंगी। On the red blood cells in the plasma both antigens and antibodies are the protein. याद रखना एंटीजेंस और एंटीबॉडीज दोनों क्या होती हैं आपकी प्रोटीन्स मॉलिक्यूल्स होते हैं। In which antigens are present in the surface of the red blood cells. ये एंटीजेंस कहाँ पे लगे होते हैं, जो सेल्स होती है आपके रेड ब्लड सेल्स आरबीसी होती है, उनके सरफेस पे लगी होती है। Antibodies are present in the plasma, जबकि एंटीबॉडीज कहाँ होती है, प्लाज्मा के अंदर होती है। ब्लड होता है ना, तो ब्लड में आपका प्लाज्मा होता है और बाकी क्या होती है आपकी सेल्स होती हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स। तो अगर पूछा जाता है भाई कि एंटीजेंस कहाँ पे लगे होते हैं, तो आरबीसी को जो सरफेस होती है उस पर एंटीजन चिपके रहते हैं, और जो आपका एंटीबॉडीज होती है वो किसके अंदर होती है, आपकी प्लाज्मा के अंदर होती है, इन्वॉल्विंग द डिफेंडिंग मैकेनिज्म।
On the other hand the R H blood group system consist of the, आपने ये रेसिस ब्लड ग्रुप क्यों बोला जाता है, तो मैं इसका कारण बता दूँ। आपने रेसिस मंकी के बारे में सुना होगा, घरेलू जो आपका बंदर होता है ना, जो आपका नॉर्मली पाया जाता है, उसे रेसिस मंकी बोला जाता है। तो उस पर ये टेस्ट किया गया था सबसे पहले, इसलिए इसे रेसिस ब्लड ग्रुप बोला जाता है या सिस्टम बोला जाता है। तो लिखा हुआ R H blood group system consist of the 50 defined blood groups antigens. In the R H system the most important antigens are the D, capital D, capital C, small C, capital E और small E. The A B on the R H, ये याद करने की जरूरत नहीं पर आपको डी सी सी ई ई इस तरीके से याद नहीं करना, जो बोल रहा हूँ वही याद करना। ए बी ए बी ओ याद कर लेना, एंटीजन एंटीबॉडी याद कर लेना, एंटीजन कहाँ पे होते हैं, एंटीबॉडीज कहाँ पे होते हैं याद कर लेना। The A B on the R H blood group systems are discussed in the detail below. अब देखो, अब लिखा हुआ है the basic of the, uh, the basic of the ABO grouping of the two antigens, antigen A and antigens B. The ABO grouping system is classified into the four types based on the presence or the absence of the antigens or the red blood cell surface and the plasma antibodies. Group A की बात करें तो कंटेन द एंटीजन्स। अगर मैं ए की बात करूं, जो आपका ए ब्लड ग्रुप होता है उसमें एंटीजन ए होता है, याद रखना, याद करने का तरीका। ग्रुप ए में एंटीजन ए होगा पर एंटीबॉडी बी होती है। ग्रुप बी में आपका एंटीजन बी होगा पर एंटीबॉडी ए होती है। ए बी में आपका क्या होता है, दोनों ही एंटीजन्स होते हैं। अब दोनों एंटीजन्स होते हैं तो क्या होगा, कोई एंटीबॉडीज नहीं होगी। अब सिंपल सी बात समझ में आई कि अगर एंटीजन ए है तो एंटीबॉडी हमेशा उसका उल्टा बी होगी, अगर एंटीजन बी है तो एंटीबॉडी हमेशा उल्टी होगी ए। पर अगर दोनों ही एंटीजन्स हैं तो उसका तो उल्टा कुछ होगा ही नहीं ना, क्योंकि ए अगर एंटीजन्स होगा तो बी एंटीबॉडी होनी चाहिए, पर यहाँ पे बी एंटीजन भी आ गया तो वो बी को आने नहीं देगा और ए किसको नहीं आने देगा, बी को नहीं आने देगा, बी ए को नहीं आने देगा। तो इसीलिए क्या होता है, जो ए बी होता है ना वो दोनों एंटीजन्स रखता है अपने सरफेस में, मतलब आरबीसी जो होती है वहाँ पे दोनों को रखता है, जिसके कारण क्या होता है कि वहाँ पे एंटीबॉडीज प्रोड्यूस ही नहीं होती। एंटीबॉडीज प्रोड्यूस नहीं होंगी तो ये सब पे लग जाता है। अब कौन सा लगता है बताऊंगा आगे। ग्रुप ओ की बात करें, इसमें आपका एंटीजन होता ही नहीं है, इसमें एंटीबॉडीज होती हैं दोनों की दोनों, ये तो किसी को भी दे दिया जाता है, यूनिवर्सल डोनर इसलिए बोलते हैं। पर अभी मैंने क्लियर नहीं किया कि ओ कौन सा वाला पॉजिटिव की नेगेटिव या ए बी कौन सा पॉजिटिव की नेगेटिव, आगे पढ़ेंगे। The ABO group system is important during the blood donation of the blood transfusion as the mismatching of the blood group can be lead to the clumping of the red blood cells. With various disorders, it is important for the blood cell to match the while transfusing donor recipients. Compatibility is necessary for the example, a person of the blood group A can receive the blood either from the A or O. Simple सी बात है, A किससे लेगा, जिसमें आपके एंटीजन ए होगा और एंटीबॉडी बी होगा, वहीं से ले सकता है। तो या तो ए से लेगा या फिर किससे ले सकता है वो जिसके जो रिकग्नाइज कर ले, क्योंकि उसके अंदर कौन सी बी है ना, तो यहाँ पर देखो बी मिल जाती है ओ को, ओ से मिल जाती है, तो यूनिवर्सल डोनर है तो ए को दे सकता है। अच्छा आगे चले, as shown in the above table, individual of the blood group O are called the universal donor, whereas the individual of the blood group A B are the universal recipients. अब देख लीजिए, ये जो आपका देखो ये आरबीसी, इसके सरफेस पे जो लगा हुआ है ना, ये सरफेस पे लगा हुआ आपका एंटीजन, ये क्या लगा हुआ है, एंटीजन्स लगे हुए हैं। तो group A, group B, group A B और ग्रुप ओ, यहाँ पे समझिए देखो रेड ब्लड सेल टाइप है ए बी, ए बी और ओ। आप देख रहे हैं एंटीजन ओ पे नहीं लगे हुए, जबकि ए बी भी दोनों लगे हुए हैं। आपका ये वाला भी दिख रहा है, ए वाला भी दिख रहा है और बी वाला भी दिख रहा है। अच्छा, एंटीबॉडीज इन प्लाज्मा, अगर मैं प्लाज्मा की बात करूं तो प्लाज्मा में कौन सा होता है, एंटीबी होता है। प्ला-, देखो ए में क्या होता है, ग्रुप ए में आपका एंटीबी क्या होता है, यानी कि एंटीबॉडीज बी होती है।
ग्रुप बी में एंटीबॉडीज ए होता है, ए बी में आपका कुछ नहीं होता और ग्रुप ओ में आपके दोनों होते हैं। अब एंटीजन्स की अगर बात करें रेड ब्लड सेल्स में तो ग्रुप ए में ए एंटीजन्स होता है, इसमें बी होता है, इसमें ए बी होता है, इसमें नन होता है। यहाँ पर देख लेते हैं, ये आपका मेल के लिए या आपका फीमेल के लिए। अब फादर मदर से बच्चे में कौन सा आपका क्या जाएगा, फादर और माँ का जो क्या होता है ब्लड होता है, उससे बच्चे में कौन सा ब्लड जाएगा, इसका आपका क्या पता लगता है। देखो अगर पिताजी एक ब्लड ग्रुप के और माँ भी ए ब्लड ग्रुप की है तो बच्चे का जो होगा पॉसिबल है या तो ए होगा या तो ओ होगा। क्लियर बात समझ में आ गई, ठीक है ना। ए के अलावा कुछ नहीं था, तो ए से या तो ए बनेगा या तो ओ बनेगा। क्लियर बात समझ में। अब मैं एक और चीज़ बता दूँ, याद करने का सबसे आसान तरीका है, जहाँ पे ए बी होता है ना वहाँ पे ओ नहीं होगा, और जहाँ पे ओ होगा वहाँ पे ए बी नहीं आएगा, बस इतना याद रखना है। बाकी सब जगह आ सकता है, जैसे ए है तो ए ए मिला तो ए और ओ याद कर लेना। अब देखो अगर पिताजी बी के हैं और माँ ए ब्लड ग्रुप की है तो देखो ए भी आ सकता है, बी भी आ सकता है, ए बी भी आ सकता है, ओ भी आ सकता है। अब बोलोगे ए बी और ओ आ गए, नहीं नहीं, माँ और पिताजी दोनों में से किसी का ए बी ब्लड ग्रुप नहीं था ना, वो तो ए और बी है, तो पॉसिबल चांसेस क्या हो जाता है, अगर ए और बी है ना अलग अलग है तो चारों बन सकते हैं। अच्छा अब देखो जैसे पिताजी का क्या आ गया, ए बी आ गया, अब अब क्या होगा, ओ नहीं आ सकता, गारंटी है कि ओ नहीं आएगा, तो क्या आ सकता है भाई, ए हो सकता है, बी हो सकता है, ए बी हो सकता है। और पिताजी अगर ओ थे और माँ ए थी तो या तो वही वाली कंडीशन हो जाएगी, या तो ए बनेगा तो ओ बनेगा। अब देखो दूसरी वाली कंडीशन में चलते हैं कि मदर अगर बी की है और पिताजी ए के हैं तो दोनों बन जाएंगे ए बी और ए बी और ओ भी बन जाएगा। बी है और बी है तो बी और ओ बनेगा, ए बी और बी है तो ओ नहीं बनेगा, बाकी सारे बन जाएंगे, ए बी और ए, ए बी और ए बी बन जाएंगे, और ए ओ आपका बी ओ निकाल देगा। अब देखो माँ का ए बी आ गया, अब ओ नहीं बन सकता, इस वाली लाइन में आपको ओ कहीं नहीं दिखेगा, तो ए है तो ए बी और ए बी, बी बनेगा तो वही ए बी और ए बी, ए बी होगा तो फिर भी ए बी और ए बी, और ओ होगा तो अब आपका ए बी नहीं बनेगा। यहाँ पे देखो ओ अगर है, माँ का अगर ए बी है और पिताजी का ओ है तो ए बी और ओ दोनों नहीं बनेंगे, या तो ए बनेगा या तो बी बनेगा, सिंपल सी बात थी। अच्छा अगर ओ आ जाए तो ओ के साथ ओ, ए के साथ ए ओ, बी के साथ बी ओ, ए बी के साथ ना ही ओ ना ही ए बी, सिंपल सा, या तो ए या तो बी, और ओ ओ के साथ क्या करता है, ओ ही बनाएगा, ये याद रखना आपने। अच्छा दूसरी बात आती है, यहाँ पर देख लेते हैं, ये है रेसस फैक्टर लगे हुए, अब मैं बता दूंगा आपको कौन सा होता है, ठीक है ना। तो अब ये रेसस फैक्टर लग गया, रेसस फैक्टर मतलब negative positive negative positive negative positive ये लग गया। आगे की तरफ जो दिखा रहा है वो डोनर है और नीचे की तरफ रेसिपेंट्स हैं जो ले सकते हैं, और जो आपका इस तरफ जा रहे हैं वो क्या है आपके और नीचे की तरफ ये है ना ओ पॉजिटिव, नीचे की तरफ जो जा रहे हैं, नीचे की तरफ आप देखना ये डोनर्स हैं, और आगे की तरफ जो जा रहे हैं रेसिपेंट्स हैं। अब देखो एक चीज़ मैं बताता हूँ कि अगर मैं किसकी बात करूँगा, अगर मैं बात करूँगा देखो डोनर की, अगर मैं किसकी बात करूँगा डोनर की, तो अगर डोनर नीचे की तरफ जा रहा है तो ओ नेगेटिव का देखना, ओ नेगेटिव के नीचे की तरफ देखना, तो वो ओ नेगेटिव को दे सकता है, देने वाली बात है, पॉजिटिव को दे सकता है, ए को भी दे सकता है, ए पॉजिटिव ए नेगेटिव दोनों को दे सकता है, B negative B positive, A B negative A B positive. बस इतना याद करना है कि ओ नेगेटिव ही आपका क्या होता है, यूनिवर्सल डोनर होता है। ये याद कर लेना, बस खत्म हो गई बात जो मैं आपको समझा रहा था। ओ नेगेटिव होता है, ओ पॉजिटिव नहीं होता। अच्छा दूसरी बात अगर देखो यार रेसिपेंट की बात करूँगा तो मैं किस तरफ जाऊँगा, देखो ओ नेगेटिव यहाँ पे पॉजिटिव पे जाना है, ए बी पॉजिटिव। आप रेसिपेंट पे जाओगे ना जो ले रहा है, तो देखो ये ओ नेगेटिव से ले सकता है, पॉजिटिव से ले सकता है, नेगेटिव से ले सकता है, पॉजिटिव से ले सकता है, B negative, B positive, A B negative, A positive, सबसे ले, ले पा रहा है। तो यूनिवर्सल आपका रेसिपेंट कौन है, तो वो है आपका ए बी पॉजिटिव। बस ये दोनों नाम आपने याद करने कि आपका जो बोलते हैं आपका कौन सा सार्वभौमिक जो आपका क्या है दाता है, वो तो कौन है, ओ नेगेटिव है, और ग्राही कौन है आपका, ए बी पॉजिटिव है। अब मैं जैसे यहाँ से नीचे की तरफ जाऊंगा, ठीक है ना, डोनर्स की तरफ जाऊंगा, ओ नेगेटिव सबको दे सकता है, ओ पॉजिटिव देखो ओ पॉजिटिव केवल किन किन को दे सकता है, ओ को दे सकता है, और किन को दे सकता है, बी को दे सकता है, और ए बी पॉजिटिव को दे सकता है, ये आपने याद कर लेना है, और ए को दे सकता है, ए पॉजिटिव, देखो ओ पॉजिटिव किसको दे सकता है। अब तुम बोलोगे यार देखो एक चीज़ याद रखना, पॉजिटिव वाल नेगेटिव वाले को फर्क ही नहीं पड़ता देते समय, नेगेटिव वाला क्या न्यूट्रल है, आपने ये मानना है, उसमें रेसिस फैक्टर होता ही नहीं है, तो सबको दे सकता है। अभी आगे समझाऊंगा, चलो यार पहले इसको नहीं समझाता, पहले मैं आगे समझाता हूँ आपको। चलो रेसिस फैक्टर को समझाता हूँ पहले, ये चलो ये समझा देता हूँ फिर वापस आऊँगा। तो एबीओ ब्लड ग्रुप में अगर बात करूँगा परसेंटेज ऑफ पीपल, यानी दुनिया में कितने लोग हैं जिनके पास ये ब्लड है, ए पॉजिटिव की बात है थर्टी परसेंट के पास है, नेगेटिव की बात है सिक्स परसेंट के आसपास है, बी पॉजिटिव आपका नाइन परसेंट है, बी नेगेटिव आपका टू परसेंट के आसपास में होता है, ए बी पॉजिटिव आपका फोर परसेंट, ए बी नेगेटिव सबसे कम एक परसेंट के आसपास होता है, ओ पॉजिटिव आपका थर्टी नाइन परसेंट में होता है, ओ नेगेटिव आपका नाइन। अब देखो कौन सा था आपका यूनिवर्सल डोनर, ओ पॉजिटिव, ठीक है ना, सॉरी ओ पॉजिटिव नहीं ओ नेगेटिव, क्यों होता है ओ नेगेटिव अभी बता दूंगा। और जो आपका रेसिपेंट होता है यूनिवर्सल, वो कौन सा होता है, ए बी पॉजिटिव होता है। बात समझिए, यूनिवर्सल यूनिवर्सल रेसिपेंट, और ये होता है आपका यूनिवर्सल डोनर, ठीक है ना। अच्छा अब देखो, अब ये नेगेटिव पॉजिटिव से क्या फ़र्क पड़ता है, पहले रेसिस ब्लड ग्रुप को समझ जाते हैं। कितना हुआ टाइम, कोई बात नहीं। अच्छा लिखा, in addition to the ABO blood grouping system the other prominent one is the RH blood group system. About the two third of the population contain the third antigen on the surface of their red blood cells, लगभग टू दो तिहाई छियासठ परसेंट के आसपास, known as the RH factor और RH antigen. This decides whether the blood group is positive और नेगेटिव। ये क्या डिपेंड करता है कि ब्लड ग्रुप कैसा होगा, पॉजिटिव या negative. If the RH factor is present and individual is rhesus positive, अगर उसके अंदर रेसिस फैक्टर प्रेजेंट है तो उसे रेसिस पॉजिटिव बोलते हैं, और अगर वो एब्सेंट है तो उसे रेसिस नेगेटिव बोलते हैं, as they produce the R H antibodies. ये आपने याद रखना है। Therefore the compatibility between the donor and individual is crucial in this case. अब याद रखना है, इसीलिए मैंने बोला था कि आप इसीलिए क्या याद रखोगे, नेगेटिव वाला क्या होता है, डोनर होता है, और ए बी पॉजिटिव वाला आपका क्या होता है, रेसिपेंट होता है। दिक्कत कहाँ पे आती है मैं बताता हूँ, देखो समझना कैसे।
तो ये चीज़ें तो मैं बता, ये चीज़ें मैंने बताई। ओ वाले में देखो रेसिस फैक्टर, रेसिस, अरे रेसिस फैक्टर जो प्लस होता है ना, जिनके आर एच पॉजिटिव होता है वो 85% होता है, नेगेटिव वाला कितना होता है, 15% के आसपास होता है, ठीक है ना। अब इसका मतलब ये होता है कि नेगेटिव वाले में न्यूट्रल है, मतलब वो चीज़ उसमें है ही नहीं, उसमें वो चीज़ है ही नहीं, एंटीजन्स उसके पास मौजूद नहीं है। तो वो अगर दूसरे में जाता है ना, दूसरे के पास जाता है नेगेटिव वाला, तो वो दूसरे पे फ़र्क नहीं डालेगा। चाहे वो नेगेटिव वाले के पास जाए तो वहाँ भी फ़र्क नहीं डालेगा, पॉजिटिव वाले के पास जाएगा तो भी फ़र्क नहीं, क्योंकि देखो इसमें तो वो पहले से होगा नहीं एंटीजन्स, और पॉजिटिव वाले में जाएगा तो नेगेटिव वाला एंटीजन्स लेके नहीं आए, जिसको ये पॉजिटिव वाला के नहीं समझेगा कोई, यानी कि बोल सकते हैं दुश्मन तो समझेगा नहीं। तो नेगेटिव वाला आपका क्या होता है, किसी को भी दिया जा सकता है, पॉजिटिव वाला एंटीजन्स अपने पास रखता है भाई, ये रखता है। तो ये क्या करता है, देखो जब क्या होता है आपका पॉजिटिव वाले के पास, जैसे पॉजिटिव वाले के पास है, अगर नेगेटिव वाला आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं, पर पॉजिटिव दूसरा पॉजिटिव आ जाए ना तो दिक्कत खड़ी कर देगा। तो अब मैं यहाँ पे समझाता हूँ जो मैं यहाँ पे बता रहा था आपको, अब यहाँ पे समझिए, देखो यहाँ पर समझना है कि अगर मैं ओ पॉजिटिव की बात कर रहा हूँ तो ओ पॉजिटिव क्या है कि नेगेटिव वाला तो दे सकता है, पर ओ पॉजिटिव अगर बात करूँ ये देगा तो किन को दे सकता है, पॉजिटिव वाला केवल पॉजिटिव वालों को दे सकता है। बात समझ में आई, किन को दे सकता है, पॉजिटिव वालों को, वो भी किन को, वो भी उन्हीं को दे सकता है जिन पे प्लस लगा हुआ है। बात समझ, नेगेटिव वालों को दे सकता है। तो ओ पॉजिटिव देखो किस किस से देखो, अगर मैं बोलूँगा डोनर्स, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ नीचे की तरफ आऊँ तो ओ पॉजिटिव देखो किस किस को डोनेट कर सकता है, ओ पॉजिटिव को कर सकता है, ए पॉजिटिव को कर सकता है, और बी पॉजिटिव को कर सकता है, ए बी पॉजिटिव को कर सकता है। तो यूनिवर्सल डोनर ओ पॉजिटिव नहीं होता, हालांकि ए बी ए बी को दे रहा है पर केवल पॉजिटिव वालों को दे रहा है, जबकि ओ नेगेटिव सबको दे रहा था, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि न्यूट्रल है, वो बिल्कुल आपका एंटीजन लेके नहीं चल रहा। अच्छा ए नेगेटिव की बात करें तो ए नेगेटिव किसको दे सकता है, ए नेगेटिव और ए पॉजिटिव को दे सकता है। नेगेटिव वाला सबको दे सकता है, पॉजिटिव वाला नहीं दे सकता, याद रखना। नेगेटिव वाला देखो ए वाला किसको दे सकता है, A negative A A positive दोनों को दे रहा है, और ए बी और ए बी को देगा, क्योंकि ए बी आपका क्या होता है, यूनिवर्सल क्या होता है, रिसेप्टर होता है। पर वहीं अगर देखो मैं पॉजिटिव की बात करूं तो नेगेटिव वाला हट गया, सिर्फ पॉजिटिव वाला और पॉजिटिव वाला रह गया। देखो बी में चलेंगे तो बी वाला भी बी नेगेटिव है तो किनको दे सकता है, देखो बी नेगेटिव वाला सबको दे सकता है, किन को दे सकता है, अपने ग्रुप में बी वाले को दे सकता है, चाहे वो नेगेटिव हो पॉजिटिव हो, और ए बी वाला नेगेटिव पॉजिटिव कोई फर्क नहीं पड़ता। पर बी पॉजिटिव वाला क्या करता है, ये बी ग्रुप में केवल किसको देगा, पॉजिटिव वाले को ही दे सकता है, नेगेटिव वाले को नहीं देगा, क्योंकि नेगेटिव वाले के लिए क्या बन जाता है आपका, दिक्कत खड़ी कर देगा, ठीक है ना, डोनर की बात कर रहा हूँ। जबकि ए बी पॉजिटिव को दे सकता है। ए बी नेगेटिव की बात करें तो ये ए बी वाले को दे सकता है, दोनों को दे सकता है, जबकि ए बी पॉजिटिव केवल और केवल किसको दे सकता है, ए बी पॉजिटिव वाले को दे सकता है। बात समझ में आई, इसलिए ओ नेगेटिव आपका यूनिवर्सल डोनर होता है और ए बी पॉजिटिव आपका यूनिवर्सल रिसेप्टर होता है। यहाँ पे वही चीज़ें लिखी हुई हैं, ठीक है ना। अच्छा आगे चलते हैं, यहाँ पर देख लेते हैं।
तो बात समझ में आ गई होगी कि नेगेटिव वाले सबको दे सकते हैं, पॉजिटिव वाले केवल पॉजिटिव को दे सकते हैं। नेगेटिव वाले फिर से याद कर लेना, सबको दे सकते हैं, अपने ग्रुप में सबको दे सकते हैं। अगर ओ को छोड़ देना, अगर जैसे ओ है तो ओ तो सबको ही देगा, पर नेगेटिव वाला सबको दे सकता है अपने ग्रुप में भी और ए बी वाले में भी, क्योंकि ए बी क्या होता है, यूनिवर्सल रिसेप्टर होता है। पॉजिटिव वाले केवल किसको देते हैं, पॉजिटिव को ही देते हैं, बस इतना याद रखना है। अच्छा, प्रेगनेंसी में काफ़ी दिक्कत हो जाती है, आप समझे इस बात को कि अगर जैसे कोई यानी कि कपल है, तो अगर मान लो कि उनका दोनों का क्या है, अगर दोनों में रेसिस पॉजिटिव है, मान लो कि दोनों का जो ब्लड ग्रुप है एक का ए पॉजिटिव है, दूसरे का भी क्या ए पॉजिटिव है बी पॉजिटिव है, तो दोनों में रेसिस फैक्टर आपका प्रेजेंट है, तब कोई दिक्कत नहीं है। अगर दोनों का क्या है माइनस है, मान लो इसका माइनस है इसका माइनस है, चाहे ए बी हो चाहे कुछ भी हो, इसका ए नेगेटिव जो भी हो, जैसे मैं यहाँ पे मान लेता हूँ ए बी नेगेटिव हो, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। पर दिक्कत तब हो जाएगी कि अगर मेल, जो आपका मेल है, जो मेल है अगर वो पॉजिटिव हुआ ना और फीमेल अगर क्या हुई आपकी नेगेटिव हुई, तब दिक्कत है। अच्छा, क्या तब दिक्कत है अगर फीमेल पॉजिटिव हो जाए और जो आपका मेल है वो नेगेटिव, तब कोई दिक्कत नहीं है, तब कोई दिक्कत नहीं होती। सिर्फ कंडीशन कौन सी बनी याद रखना, कंडीशन एक ही खतरनाक है, वो कौन सी होती है, वो होती है जब मेल पॉजिटिव होता है और जो आपकी फीमेल नेगेटिव होती है। होता क्या देखो, जब फर्स्ट प्रेगनेंसी होती है तो जो, क्योंकि ब्लड फ्यूजन देखने को मिलता है जब इंटरकोर्स होता है तो जो मेल है उसका ब्लड भी जाएगा ना, और उस ब्लड से क्या बनता है, बच्चा बनता है। ब्लड, अब जो बच्चे का ब्लड होता है उसमें क्या आ गया देखो, आर एच पॉजिटिव आ गया, ये छोड़ दो फिलहाल ए बी ओ को छोड़ दो। अगर पिता का पॉजिटिव ब्लड ग्रुप है तो बच्चे का भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा, हालांकि माँ का कैसा नेगेटिव है। तो पॉजिटिव नेगेटिव उसके पास तो आपका रेसिस फैक्टर था नहीं ना, माँ के पास तो था नहीं, पिता के पास था, पिता के पास था तो उसने अपने पिता से क्या ले लिया, पॉजिटिव आर एच फैक्टर ले लिया, ले लिया। अब होता है कि अगर फर्स्ट प्रेगनेंसी है तो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी कोई दिक्कत नहीं होती। अब होता क्या है, जब बच्चा पेट में होता है और बच्चे का खासकर तब दिक्कत हो जाती है अगर उसका ऑपरेशन के थ्रू क्या किया जा रहा है, बच्चे को निकाला जा रहा है, तो ब्लड फ्यूज़न हो सकता है माँ के और किसमें, बच्चे में। बच्चा तो निकल गया बाहर, पर जो बच्चे का ब्लड था ना उसको माँ के ब्लड ने एज अ क्या कर दिया आपका, एज अ फॉरन फॉरनर या एज अ मैं बोल सकता हूँ आपका क्या आ, बोल सकते हैं आपका दुश्मन, उसे रिकग्नाइज कर दिया उस टाइम के लिए। बच्चा बच गया, हेल्दी बच्चा पैदा हो जाएगा, तो उस समय उसने रिकग्नाइज कर दिया। अगली बार उस टाइप का ब्लड अगर आया, पॉजिटिव ब्लड आया, तो वो उस पर क्या कर देगा, अटैक कर देगा। आगे बात समझ, पहली प्रेगनेंसी में कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि उस समय तो पहचानता है केवल ब्लड, माँ का ब्लड उसे पहचान रहा है बच्चे के ब्लड को, और ये देख रहा है कि वो पॉजिटिव है, हाँ भाई वो बोल के पहचान गया मैं तुझे, अगली बार तो आप बोल के देखते हैं तेरे को। तो ये देखने को मिलता है कि immune cells against the R H positive आपकी उस समय बन जाती है। देखो बन गई ना, ये इम्यून सेल बन गई, आर एच नेगेटिव ने आर एच पॉजिटिव के खिलाफ क्या बना दी, अपनी इम्यून सेल्स बना दी, तो बच्चे को अभी दिक्कत नहीं। पर अगर प्रेगनेंसी दोबारा हुई, और ब्लड फिर से अगर क्या हुआ, फ्यूज़ हुआ, तो इस बार माँ के अंदर क्या एंटीबॉडीज़ बनी हुई है उस पॉजिटिव के लिए, तो बच्चा जो होगा उसमें रेसिस डिसीजेस देखने को मिल सकती हैं। तो ये याद रखना, ठीक है ना। ये तभी होता है जब माँ आर एस नेगेटिव होगी और पिता आर एस पॉजिटिव होगा, और कोई कंडीशन नहीं। अगर माँ आर एस पॉजिटिव है, पिता भी आर एस पॉजिटिव, तो कोई दिक्कत नहीं, दोनों पॉजिटिव है कोई दिक्कत नहीं होगी, दोनों नेगेटिव है तो भी दिक्कत नहीं होगी। अब माँ पॉजिटिव है बच्चा नेगेटिव है तब भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि न्यूट्रल है, तो वो क्या न्यूट्रल है। पर अगर माँ नेगेटिव है और बच्चा पॉजिटिव है तब दिक्कत है ब्लड में, याद रखना। तो मेल्स का अगर पॉजिटिव है और फीमेल का नेगेटिव है तब दिक्कत होती है। अच्छा, तीसरा ब्लड ग्रुप भी पढ़ लेते हैं, थोड़ा समझाने में टाइम लग गया पर इंपॉर्टेंट टॉपिक था। तो बॉम्बे ब्लड ग्रुप के बारे में पढ़ लेते हैं। तो बॉम्बे ब्लड ग्रुप और the double H, double small H blood group is a rare blood group phenotype first discovered in the Mumbai, then called the Bombay, उसमें बोलते हैं, इसलिए इसका नाम बॉम्बे ब्लड ग्रुप के नाम पर रख दिया गया। 1952 में जो आपके डॉक्टर वाई एम भिंडे थे उन्होंने इस ब्लड ग्रुप को खोजा था। The blood phenotype is mostly found in the India, Bangladesh, Pakistan, in some of the part of the Middle East regions. Problem associated with the transfusion of the blood, Bombay blood groups. अब क्या क्या प्रॉब्लम थी भाई, देखो, those that possess the double H phenotype, कैसा होता है इसका double H phenotype, do not express the H antigens, इसमें एच एंटीजन नहीं होता, कैपिटल एच से दिखाते हैं एंटीजन्स को, which is also present in the O blood group. Thus they can not make A antigen और B antigen, known otherwise as the substance A और substance B respectively, on their red blood uh, cells. Due to the reason people with the Bombay blood group can donate the blood, uh, blood to any member of the ABO blood group. अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि एक्चुअल में जो बोला जा रहा है ना कि यूनिवर्सल डोनर होता है, कौन सा आपका यूनिवर्सल डोनर होता है जी आपका कौन सा ओ नेगेटिव होता है ना, ये पढ़ा था। पर एक्चुअल में जिनका ब्लड ग्रुप डबल एच होता है, डबल एच ब्लड ग्रुप होता है, जिनका बॉम्बे ब्लड ग्रुप होता है ना, उनको ओ भी नहीं दे सकता। आगे बात समझ में? तो ये किसी से नहीं ले सकते, ये A B O blood group से ले ही नहीं सकते, इनको चाहिए डबल एच ब्लड ग्रुप ही। पर एक खासियत होती है, बॉम्बे ब्लड ग्रुप वाले सबको दे सकते हैं, वो ए बी ओ कुछ भी हो, पॉजिटिव नेगेटिव कोई भी हो, सब चलेगा, दे सबको सकते हैं पर ले नहीं सकते किसी से, सिर्फ डबल एच जो ब्लड ग्रुप है वहीं से ले सकते हैं। देखो लिखा हुआ है, but they can not receive blood from the any member of the ABO blood group system. In other word, only those who have the Bombay blood group themselves can safely receive the blood transfusion from the same phenotype without any complication. तो <coughs> एक्चुअल में ना आपका जो यूनिवर्सल डोनर होता है वो बॉम्बे ब्लड ग्रुप वाले होते हैं, जो किसी को भी दे सकते हैं, चेक करने तक की जरूरत नहीं ब्लड को, ठीक है ना, कि बोल के नेगेटिव और पॉजिटिव रेसिस फैक्टर देखने की जरूरत नहीं है। बॉम्बे ग्लू ब्लड ग्रुप सबको दे सकता है, तो एक्चुअल में universal donor Bombay blood group होता है। ये तो यहाँ तक ओ नेगेटिव से भी नहीं लेते, बात समझ में आ गई। पर ये याद रखना है, डोनर तो होते हैं, सबको दे तो सकते हैं, ले नहीं सकते किसी से, जिससे लेंगे उसका भी डबल एच होना चाहिए, रेयर है काफ़ी। अच्छा आगे देख लेते हो genetics of the Bombay blood group. तो लिखे Bombay blood group occurs in those individual who have the inherited two recessive strand of the H genes. Such individual do not produce the H carbohydrates as this. Uh, because both parents uh, must carry the recessive allele uh, to transmit uh, this uh, blood types for, uh, to their children. The condition mainly occurs in the small clo closed off communities where there is a good chance of the both parents of the ch child either being uh, Bombay type. अच्छा ये बहुत ज़रूरी होता है कि uh, ये बॉम्बे टाइप जो आपको देखने मिलता है बॉम्बे ब्लड ग्रुप, उन्हीं में देखने मिलता है बहुत ज़्यादा क्लोज कम्युनिटी होती है जो, रिश्तेदारी ज़्यादा नज़दीक की होती है, उनके अगर बच्चे होते हैं तो देखने को मिलता है। So carrying the Bombay characteristics as the recessive, other example may include the noble families which are the inbred due to the custom rather than the local genetic varieties. अच्छा, ये कुछ क्वेश्चंस हैं तो ये आप देख लेना। अच्छा, आगे चलते हैं, छठवां क्वेश्चन लिखा हुआ है। अब नहीं है, अब जितना मैंने पढ़ाना था पाँच क्वेश्चन में आपका कंप्लीट हो चुका। अब तो आपने सिर्फ क्या करना है, देखना है जो जो मैंने आपको सिखाया। तो human heart is covered by the double membrane sac called, पीछे आया था जिसको बोलते हैं आपका कौन सा, पेरिकार्डियम। कौन सी होती है? पेरिकार्डियम। डबल मेम्ब्रेन सैक होती है, सबसे अंदर होती है एपिकार्डियम, पर जो डबल मेम्ब्रेन बनती है वो किसकी बनती है, पेरिकार्डियम की बनती है। तो लिखा हुआ था pericardium is the outer most cover of the heart. ये देखिए, ये देख रहे हैं, ये डबल मेम्ब्रेन होती है, किसकी बनती है, पेरिकार्डियम की बनती है। It is a membrane enclosing the heart, consists of the outer fibrous layer and an inner double layer of the serous membrane. The heart is the muscular organ in the most animal which pumps blood through the blood, uh, blood vessels of the circulatory system. The uh, liver, uh, liver की बात अलग चल रही है, तो liver helps in digesting the fat molecules. The kidney helps in the removing the waste and the toxins of the body by means of the balancing the fluids. अगले तो bones help in the supporting the body structurally and the protect our vital organs. तो ये देख लीजिए यहाँ पे। तो अगर इस लेयर की बात करें तो इसमें आपकी कौन कौन से देखो, सबसे बाहर की जो आती है उसे बोलते हैं फाइब्रस पेरिकार्डियम, फिर अंदर की तरफ आती है parietal layer of the serous pericardium, उसके अंदर आती है आपकी पैरिटल जो जिन्हें बोलते हैं पेरिकार्डियल कैविटी आती है, कंटेन the serous fluid. फिर आती है आपकी visceral layer of the serous pericardium जो एपिकार्डियम होती है, अंदर की तरफ होती है। तो ये आपने थोड़ा दिमाग पर रखना, नीचे की तरफ आपका डायफ्राम लगा होता है हार्ट के नीचे, लंग्स के नीचे, मैंने बता रखा उसके बारे में। अच्छा, नेक्स्ट आता है stored blood becomes brown due to the formation of. Store जो ब्लड होता है ना, जब ब्लड को क्या क्या स्टोर किया जाता है तो रेड से कैसा पड़ने लग जाता है आपका, भूरा पड़ने लग जाता है। ये किसके कारण होता है? ये आपका होता है मैथमोग्लोबिन के कारण। पढ़ लेते हैं इनके बारे में। देखो कि blood is connected tissue that has the iron containing pigment called the haemoglobin. इसकी वजह से रेड कलर आता है आयरन की वजह से। The haemoglobin gives the red colour to the blood and is responsible for the transportation of the O two molecule throughout the body. One heme जो होता है, ग्रुप होता है आयरन वाला, वो चार ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स को क्या करता है, कंटेन करता है एक टाइम पे। Heme group remains in the ferrous state. ये जो हेमी ग्रुप हमारी बॉडी के अंदर है, ये एफ ई टू पॉजिटिव के case, F E two positive state में रहता है हमारी बॉडी के अंदर नॉर्मल कंडीशन में। Any change in the state of the heme group may result in the change of the blood colour. It may also affect the transport of the oxygen. किसी भी अगर क्या किया जाता है, कुछ चेंजेस आते हैं कोई रिजल्ट में, तो इसका जो आपका एफ ई टू पॉजिटिव होता है इसमें चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। uh, ये किसकी वजह से होगा? ऑक्सीजन की वजह से होगा। When the blood is stored in the for long time period, जब ये आपका काफ़ी टाइम तक आपका रहता है, स्टोर रहता है, अब बॉडी के बाहर ही तो होगा। The heme group of the haemoglobin F E two positive gets oxidise. ये क्या हो जाता है आपका, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ऑक्सीडाइज हो जाता है और बनाता है फेरिक स्टेट। बात समझ में आ गई, क्या बनाता है? फेरिक स्टेट बनाता है। पहला कैसा था? फेरस स्टेट टू पॉजिटिव। कौन सा बना रहा है? Ferric state three positive. And the haemoglobin get converted into the methemoglobin. ये किसमें चेंज होता है आपका हीमोग्लोबिन? मैथमोग्लोबिन में चेंज हो जाता है। जो कलर देता है कौन सा? Brown pigment. This give blood the brown colour. Methemoglobin is also incapable to transport the O two molecules. इसमें क्या होता है आपका ओ टू मॉलिक्यूल को क्या नहीं कर पाता आपका, ट्रांसपोर्ट नहीं कर पाता, जबकि हीमोग्लोबिन का हीमोग्लोबिन का काम ही ये होता है आपका ओ टू ट्रांसपोर्ट करना।
अच्छा, एक कंडीशन होती है हीमोएरिथ्रिन, ये आपकी पहले वाली कंडीशन होती है, ठीक हीमोग्लोबिन से पहले वाली कंडीशन होती है, जब तक आपका क्या नहीं मिल जाता उसके साथ आपका आयरन कंटेंट नहीं आ जाता और O2 उसके अंदर नहीं आ जाती, ऑक्सीजन उसके अंदर नहीं आ जाती, तब तक रेड कलर नहीं आ जाता, तो वो कंडीशन होती है हेमोएरिथ्रिन की। It is a non heme protein, no porphyrin rings which can carry the oxygen, याद रखना। The pigment is violet in the colour, कैसा कलर होता है, बैंगनी होता है। It is mainly found in the blood of the marine invertebrates, उनमें देखने को मिलता है। ऑक्सी हीमोग्लोबिन की बात है, it is a form of the haemoglobin that form the when the haemoglobin combines oxygen from the lungs, जब वो किसके साथ मिल जाता है, आपका ऑक्सीजन के साथ मिल जाता है। Oxy haemoglobin transport the oxygen to the cells of the body, तो ये आपने याद कर लेना है। तो ये सारा लिखा हुआ है। ऑक्सी हीमोग्लोबिन O2 को कंटेंट करता है, डीऑक्सी हीमोग्लोबिन होता है उसमें O2 contention देखने नहीं मिलता। मिथोग्लोबिन जो आपका होता है, मैथमोग्लोबिन होता है, वो क्या होता है आपका ऑक्सीडाइज होता है, तो उसमें या तो वाटर कंटेंट आ जाता है, ऑक्सीजन मतलब या तो वाटर के थ्रू आता है या फिर आपको OH ग्रुप के थ्रू आता है। एक आप, आपका हेमिक्रोम्स होता है, E7 को क्या करता है, रेसिड्यू करता है। यहाँ पे लिखा हुआ है जैसे ऑक्सी हीमोग्लोबिन होता है तो इसमें इलेक्ट्रॉन जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं कैसे होते हैं, जीरो होते हैं, इसलिए डायमैग्नेटिक होता है। डीऑक्सी हीमोग्लोबिन जो होता है उसमें फोर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जिसकी वजह से ये पैरामैग्नेटिक बन जाता है। मैथमोग्लोबिन में लगभग पाँच होते हैं, ये भी पैरामैग्नेटिक होता है। हेमिक्रोम्स में जीरो होता है, ये डायमैग्नेटिक होता है। फेराटिन में टेन थाउजेंड प्लस होता है, ये सुपर पैरामैग्नेटिक होता है। और एक आता है आपका होमोसिडायरिन, जिसमें लगभग एक लाख से ऊपर आपके क्या होता है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये भी सुपर मैग्नेटिक होता है आपका। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, लिखा हुआ है ब्लड कंपोनेंट क्वांटिटी कितनी। अभी तो बताया था एरिथ्रोसाइट आरबीसी को बोलते हैं, तो लगभग इसकी संख्या लगभग कितनी होती है, मिलियंस में होती है, four point two to five point eight, लगभग बयालीस लाख से लेकर अट्ठावन लाख बताया था मैंने, लगभग आपने चालीस लाख से साठ लाख याद करना है। अच्छा, दूसरा आता है आपका फाइव टू नाइन थाउजेंड, ये कौन होता है, सबसे कम काउंट होता है, ये होता है ल्यूकोसाइट्स का जो डब्ल्यूबीसी होती है, और प्लेटलेट्स का जो काउंट होता है लगभग किसमें होता है आपका, लगभग ढाई लाख से लेकर चार लाख के आसपास होता है। तो बस आंसर बन गया, तो ए का बन गया सी, ठीक है, ए का बन गया सी, बी का बन गया ए, बी का बन गया ए, तो ये हो गया, और थर्ड का बन गया बी, ठीक है। तो लिखा blood is a fluid connective tissue पढ़ लिया। Blood is a type of the extra cellular fluid within the cardiovascular system. Plasma 55, blood cells 45, white blood cells and platelets 1%, 5 to 6% blood in the body. Transport oxygen, hormones and energy का काम है। पीएच कितना होता है, मैंने बताया था 7.4 होता है ब्लड का पीएच वैल्यू। और टेम्परेचर और थर्मल मेंटेनेंस कितना होता है ब्लड का, 98.4, लगभग 37 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास होता है। ब्लड कंपोनेंट मैंने बता दिया था 55% ऑफ द ब्लड होता है आपका प्लाज्मा, प्लाज्मा होता है। प्लेटलेट्स की बात करें तो ढाई कितना ढाई लाख से चार लाख के आसपास होता है, इसमें थाउजेंड में दे रखा है। एरिथ्रोसाइट्स और आरबीसी की बात करें आपका चालीस लाख से अट्ठावन लाख के आसपास होता है। ल्यूकोसाइट्स की बात करें तो ये लगभग आप पाँच से लेकर दस लाख दस हज़ार के आसपास होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, the which type of the blood group is known as the universal donor. अब देखो यूनिवर्सल डोनर कौन सा होता है, ओ नेगेटिव। ओ अच्छा, ए बी पॉजिटिव क्या होता है आपका, यूनिवर्सल रिसेप्टर। पर मैंने बताया था एक्चुअल में अगर बॉम्बे ब्लड ग्रुप आ जाए तब ये काम नहीं करता, तब एक्चुअल में आपका कौन आ जाता है, यूनिवर्सल डोनर, तब ये है आपका यूनिवर्सल डोनर, ठीक है ना, ये आप याद कर लेते हैं। ये पॉजिटिव नेगेटिव किसको दिखाते हैं, रेसस फैक्टर को दिखाते हैं। पॉजिटिव में क्या होता है, रेसस फैक्टर आपका प्रेजेंट होता है, केवल पॉजिटिव वाले के साथ ही कनेक्ट होगा, नेगेटिव वाला किसी के साथ भी हो सकता है। ये समझा दिया मैंने आपको, कभी दिक्कत नहीं होने वाली अब आपको। ब्लड से रिलेटेड, ब्लड ट्रांसफ्यूजन से रिलेटेड। अच्छा लिखा do not confuse the blood group O positive, ये सब सब समझा दिया मैंने, ज़्यादा समझाने की जरूरत नहीं मुझे अब यहाँ पे सारी चीज़ें मैं क्लियर करवा चुका हूँ आपको। Last question, which of the following is not true about the WBC. तो साइज लिखा हुआ है एटीन टू ट्वेंटी फाइव, इतना नहीं होता, ठीक है ना, इतना नहीं होता, ये गलत लिखा हुआ है। They act as a soldier and the eat up the germs, ठीक है, ये सही है। न्यूक्लियस होता है, बिल्कुल होता है, आरबीसी में नहीं होता। सेव जो होता है वो कैसा होता है, होमोबॉइड होता है या सर्कुलर होता है, नॉट फिक्स्ड होता है। तो ये आप याद कर सकते हो, पहला गलत हो जाता है। तो यही चीज़ लिखी हुई है, the cells are the basic fundamental structure the functional unit of the life responsible for the all the life processes and they are called the building blocks of the life. On the basis of the count cells are the three types, RBC, WBC, platelets. RBC का मैंने काउंट बता दिया था चालीस से साठ लाख के आसपास, डब्ल्यूबीसी का बताया था पाँच से दस हज़ार के आसपास, प्लेटलेट्स का बताया था आपका चार कितना ढाई लाख से लेकर चार लाख के आसपास होता है। अब यहाँ पे सारी चीज़ें लिखी हुई जो मैं आपको डिस्कस कर चुका हूँ पहले कि आरबीसी का क्या होता है, लाइफ स्पान एक सौ बीस दिन का होता है, डब्ल्यूबीसी का तेरह से बीस दिन के आसपास होता है, प्लेटलेट्स का लगभग एक हफ्ते के आसपास होता है। सारी चीज़ें डिस्कस कर चुका हूँ। किसका कलर कैसा होता है, देखो ये बोन मैरो में प्रोड्यूस होता है, देखो ना, produce in the bone marrow, produce in the lymph and nodes and the spleen में आपका डब्ल्यूबीसी क्या होता है, आपका प्रोड्यूस होता है। आ, याद रखना है कि आरबीसी तो कहाँ होता है, बोन मैरो में होता है, रेड बोन मैरो में, और डब्ल्यूबीसी कहाँ होती है, आपके लिम्स, नोड्स और स्प्लीन में आपका प्रोड्यूस होता है, और प्लेटलेट्स भी आपका बोन मैरो में होता है। अच्छा, इसका कलर आरबीसी का क्या होता है, in the presence of haemoglobin red colour का होता है, इसमें कोई एब्सेंस होती, मतलब हीमोग्लोबिन आपका प्रेजेंट नहीं होता, कलरलेस होता है। प्लेटलेट्स का कलर कैसा होता है, आपका येलो होता है। बात समझ में, लो काउंट का हो जाता है एनीमिया के केस में हो जाता है, ल्यूकोपिया। चलो ये पढ़ लेना यार अपना। अच्छा, ये सारा लिखा हुआ है कितने दिन होते हैं, देखो साइज थोड़ा सा कम होता है, उसमें ज़्यादा दे देता, बारह से सत्रह म्यू एम के आसपास आपको देखने मिलता है कि इसका डब्ल्यू बी सी का साइज, ठीक है ना, ये पढ़ लेना। तो ये टॉपिक आपका खत्म होता है। आ, इसका जो पीडीएफ है मैं टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप दोनों में शेयर कर दूंगा। यूट्यूब में अगर वीडियो देख रहे हैं तो लाइक शेयर करें, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिए। फेसबुक पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं और इंस्टाग्राम पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।